Hello guys, welcome back to my channel drama series. आज मैं फिर से एक नए ड्रामा के साथ आप लोगों के सामने पेश हुई हूँ। अगर आपको फोर्स्ड मैरिज लव स्टोरी पसंद है तो आपको ये ड्रामा बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको इस ड्रामा के बारे में कुछ बता देती हूँ। इस ड्रामा की स्टोरी एक स्कूल में पढ़ने वाली 17-18 साल की लड़की की होती है, जिसकी ज़बरदस्ती शादी एक करोड़पति से करवा दी जाती है, जो उससे 10 साल बड़ा होता है। क्योंकि उस बच्ची की जो सौतेली माँ होती है वो पैसों की बहुत बड़ी लालची होती है, जिस वजह से वो अपनी सौतेली बेटी का सौदा कर देती है सिर्फ पैसों के लिए। और इस कहानी में एक और ट्विस्ट होता है, जिससे उस छोटी बच्ची की शादी होती है, वो आदमी उसके पापा का कातिल भी होता है। वेल, जब उस छोटी सी बच्ची की शादी उससे 10 साल उम्र वाले आदमी से होगी तो उन दोनों के बीच कैसा रिश्ता होगा, उन दोनों के बीच प्यार होगी, नफरत होगी या टकरार, वो तो आपको मेरी इस वीडियो में पता चलेगा। तो फिर चलिए इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। तो कहानी शुरू होती है हमारी हीरोइन लाडा से। लाडा स्कूल में प्रोग्राम कर रही होती है और वो उस प्रोग्राम के लिए बहुत ही एक्साइटेड होती है। तो लाडा अपने पापा का इंतजार कर रही होती है, क्योंकि उसके पापा ने उसे प्रॉमिस किया होता है कि आज वो उसके स्कूल में आकर उसका प्रोग्राम देखेंगे, पर उसके पापा आए ही नहीं होते हैं, जिस वजह से लाडा परेशान हो जाती है और अपने पापा को कॉल करती है। लेकिन तभी गलती से उसका फोन टूट जाता है, जिस वजह से वो अपने पापा को कॉल नहीं कर पाती। दूसरी तरफ हमारे हीरो तैन की एंट्री होती है। तैन एक शादीशुदा आदमी होता है, लेकिन उसकी वाइफ कुछ साल पहले ही मर गई होती है। पर तैन की एक प्यारी बेटी भी होती है, जिसे तैन अपने दिलो जान से ज्यादा प्यार करता है। और तैन अपनी बेटी की स्कूल जा रहा होता है उसका प्रोग्राम देखने के लिए, क्योंकि उसने अपनी बेटी को प्रॉमिस किया होता है कि तभी एक्सीडेंटली उसके कार से लाडा के पापा का एक्सीडेंट हो जाता है, क्योंकि उसके पापा फोन पर बात कर रहे होते हैं और उनका रोड पर ध्यान नहीं होता, जिस वजह से उनका एक्सीडेंट हो जाता है। तो तेन लाडा के पापा को इस हालत में देखकर पूरी तरह परेशान हो जाता है और वो एम्बुलेंस को कॉल करने को कहता है। इधर लाडा के पापा की हालत बहुत ही खराब होती है, तो लाडा के पापा तैन को कहते हैं, अगर मुझे कुछ हो गया तो प्लीज मेरी बेटी लाडा का ख्याल रखना, मैं अपनी बेटी की जिम्मेदारी तुम्हें सौंप कर जा रहा हूँ। और लाडा के पापा ये कहकर बेहोश हो जाते हैं। आगे तेन लाडा के पापा को हॉस्पिटल लेकर जाता है। इधर लाडा की सौतेली माँ सोई और उसकी सौतेली बहन सोनू आती है। तो सोई नर्स से पूछती है, मेरे पति की हालत कैसी है, वो अब ठीक है ना? पर नर्स उसे कुछ भी नहीं बताती और बिना कुछ कहे वहाँ से चली जाती है। तो सोई को बहुत ही गुस्सा आता है और वो कहती है, वैसे ही हमारी हालत बहुत ही खराब है, ऊपर से ये एक्सीडेंट हो गया, अब ये सारा खर्चा कौन उठाएगा, वो एक्सीडेंट करने वाला तो भाग गया, सारे खर्चे हमारे ऊपर छोड़कर। तो सोनू कहती है, मॉम ऐसा मत कहो, अंकल ने ये सब कुछ जानबूझकर तो नहीं किया होगा ना। वह सोनू जितनी अच्छी लड़की काइंड हार्टेड होती है, उसकी माँ उतनी ही कमीनी और एक नंबर की लालची औरत होती है। और सोई तैन को बुरा भला कहने लगती है कि तभी उधर से तैन आता है और उन लोगों को बताता है कि उसी की गाड़ी से लाडा के पापा का एक्सीडेंट हो गया है। तो सोई ये बात सुनकर तैन को खूब खरी खोटी सुनाती है और कहती है, तुम्हारी इस गलती की वजह से हमें क्या कुछ नहीं भुगतना पड़ सकता है, अगर उन्हें कुछ हो गया तो हमारी जिम्मेदारी कौन लेगा। तो तैन कहता है, मैं आप लोगों की जिम्मेदारी लूंगा, मैं आप लोगों को पूरा हर्जाना दूंगा। तो सोई कहती है, मैं तुम जैसे आदमी पर कैसे भरोसा कर लूं, तुम आज हमारी हेल्प करने की बात कर रहे हो पर कल तुम मुकर गए तो मैं क्या करूँगी? तो तैन कहता है, मैं ऐसा आदमी नहीं हूँ, मैं अपने वादे पूरे करता हूँ, आप मुझ पर भरोसा कीजिए। और तैन उसे अपना बिज़नेस कार्ड देता है। तो सोई जैसे ही तैन का बिज़नेस कार्ड देखती है और उसे पता चलता है कि तैन एक होटल का मालिक है और वो बहुत ही अमीर है, तो सोई के बात करने का तरीका ही बदल जाता है और वो तैन से बड़े प्यार से बात करने लगती है और अपनी बेरुखी के लिए उससे माफी भी मांगती है। तो तैन कहता है, इसमें मेरी ही गलती है, प्लीज मुझे माफ कर दीजिए। इधर लाडा को जब अपने पापा के एक्सीडेंट के बारे में पता चलता है तो बेचारी दौड़ती भागती हुई हॉस्पिटल पहुंचती है, जहां पर उसकी मुलाकात तैन से हो जाती है। तो लाडा तैन से पूछती है इमरजेंसी रूम कहाँ पर है, तो तैन उसे इमरजेंसी रूम का डायरेक्शन बता देता है। आगे लाडा अपनी फैमिली से मिलती है और अपने पापा को लेकर बहुत ही परेशान रहती है कि तभी उधर से डॉक्टर आते हैं और उन लोगों को बताते हैं कि लाडा के पापा अब इस दुनिया में नहीं रहे। तो लाडा जैसे ये सुनती है वो तो पूरी तरह सदमे में चली जाती है और सदमे के मारे वो बेहोश हो जाती है। आगे जब लाडा को होश आता है तो उसे इस बात पर बिलीव नहीं होता कि उसके पापा उसे हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चले गए हैं, पर उसकी बहन उसे संभालती है और कहती है लाडा प्लीज अपने आप को संभालो। आगे लाडा अपने पापा के पास जाती है और अपने पापा को देखकर खूब रोती है। आगे लाडा अपनी फैमिली से पूछती है कि उसके पापा की इस हालत का जिम्मेदार कौन है, कि तभी लाडा को तैन के बारे में पता चलता है कि तैन की गाड़ी से ही उसके पापा की मौत हुई है। तो लाडा अपना सारा गुस्सा तैन पर निकालती है और कहती है तुम्हारी वजह से आज मेरे पापा इस दुनिया में नहीं रहे, तुम एक मर्डरर हो, मैं तुम्हें कभी भी माफ नहीं करूंगी। तो सोई लाडा को बताती है कि इसमें तैन की कोई गलती नहीं है, बल्कि उसके पापा की ही गलती थी। उसके पापा ही रोड पर बात करते हुए जा रहे थे और उन्होंने ट्रैफिक रूल भी तोड़ा, जिस वजह से उनका एक्सीडेंट हो गया। इसमें तैन की कोई गलती नहीं थी। तो लाडा किसी की भी बात नहीं सुनती और वो तैन को ही कसूरवार ठहराती है और वो उससे खूब नफरत करती है। आगे सोई अपनी हरकतों से बाज नहीं आती और वो तैन से हट जाने के नाम पर लाखों रुपए ऐंठती है और तैन भी सोई की बातों में आकर उसे लाखों रुपए का चेक काट के दे देता है और सोई उस पैसे को पाकर बहुत ही खुश होती है। आगे लाडा घर जाकर अपने पापा को याद करके खूब रोती है। दूसरी तरफ तैन की हालत भी अच्छी नहीं होती और उसे लाडा के लिए बहुत बुरा लगता है। आगे तैन घर आता है तो उसकी बेटी उससे नाराज रहती है क्योंकि उसने अपनी बेटी को प्रॉमिस किया था कि आज वो उसके स्कूल आएगा, पर वो नहीं आया, जिस वजह से उसकी बेटी उससे बात नहीं करती और गुस्सा होकर वहाँ से चली जाती है। तो मौन कहती है उसे थोड़ा टाइम दो, वो ठीक हो जाएगी। तो तैन कहता है थैंक यू सो मच, तुम मेरी कितनी हेल्प करती हो, तुम वान की दोस्त हो और वान के जाने के बाद तुमने मेरी बेटी का ख्याल अपनी बेटी की तरह रखा, इसलिए प्लीज मुझे माफ कर दो, मेरी बेटी की वजह से तुम्हें बहुत कुछ झेलना पड़ता है ना। तो मौन कहती है तुम कैसी बात कर रहे हो, वान मेरी बेस्ट फ्रेंड थी और के भी मेरी बेटी समान है, मुझे उसके साथ टाइम स्पेंड करना बहुत ही अच्छा लगता है। अगर तुम्हें कभी भी मेरी जरूरत हो तो तुम मुझे बेहिचक बुला लेना, ठीक है। एक्चुअली मौन का ये सब करने का एक मोटिव होता है। एक्चुअली मौन तैन को बहुत ही पसंद करती है, इसलिए वो उसकी बेटी का जरिया बनाकर उसके दिल में जगह बनाने की कोशिश करती है और उसकी बेटी को गलत गलत बात सिखाती है ताकि वो उसके घर में रोज आए और तैन के करीब जा सके। पर तैन मौन को भाव ही नहीं देता, बस वो उसे अपनी पत्नी का बेस्ट फ्रेंड समझता है और उसे एक दोस्त के नाते ट्रीट करता है।
अगले दिन सोई अपनी बेटियों के साथ अपने पति का अंतिम संस्कार मनाने के लिए जा रही होती है कि तभी रास्ते में एक चोर उसका पर्स लेकर भागने लगता है, लेकिन सही टाइम पर वहाँ पर ताई आ जाता है और उस चोर को पकड़कर उन लोगों का पर्स उन्हें वापस करवाता है। एक्चुअली ताई एक पुलिस ऑफिसर होता है और सोनू को ताई पहली नज़र में ही पसंद आ गया होता है। वेल, ताई का तो मुझे नहीं पता कि वो सोनू को पसंद करता है या नहीं, पर सोनू को पहली नज़र में ही ताई पसंद आ जाता है। आगे वो लोग अंतिम संस्कार की प्रक्रिया कर रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर तैन भी आता है लाडा के पापा को श्रद्धांजलि देने के लिए। तो लाडा जैसे ही तैन को देखती है, उसे देखते ही उसका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुँच जाता है और वो तैन को चुभी चुभी बातें कहने लगती है। तो सोनू लाडा को समझाती है कि इसमें तैन की कोई गलती नहीं है, वो तो यहाँ पर बस श्रद्धांजलि देने आए हैं, प्लीज इनसे इस तरह बात मत करो। तो लाडा कोई जवाब नहीं देती और मुंह फुलाकर वहाँ से चली जाती है। इधर सोई इस माहौल में भी अपनी बेटी का टाका तैन के साथ भिड़ाने की कोशिश करती है, क्योंकि तैन बहुत ही अमीर होता है और सोई जहाँ पर पैसा देखती है वो वहाँ पर अपनी नाक घुसेड़ने लगती है और अपनी बेटी को तैन के साथ सेट करने की कोशिश करती है। इधर लाडा तैन को परेशान करने का एक मौका भी नहीं छोड़ती। तो तैन कहता है अगर तुम्हें ये सारी बचकानी हरकत करके सुकून मिलता है तो तुम करो, मैं कुछ भी नहीं करूँगा। तो लाडा कहती है तुमने मेरे पापा को मारा है, चाहे लोग कुछ भी कहे, तुमने मेरे पापा को मारा है और तुमने ही मेरी सारी खुशियों को नज़र लगाई है, मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगी। तो तैन कहता है मैंने पहले भी कहा था ये बस एक एक्सीडेंट है, अगर तुम्हें मुझे परेशान करके सुकून मिलता है तो तुम जो चाहे मेरे साथ कर सकती हो, मैं उफ तक नहीं कहूँगा। और तैन ये कहकर वॉशरूम चला जाता है कि तभी तैन की नज़र सिया और सोई पर पड़ती है। सिया सोई को धमकी दे रहा होता है कि अगर तुमने मेरे पैसे वापस नहीं किए तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। तो सोई कहती है तुम इतने दिन रुक ही चुके हो, बस थोड़े दिन और रुक जाओ, तुम्हें पता है ना अभी हमारी हालत ठीक नहीं है और मैं इस हालात में किसी से कोई बात भी नहीं कर सकती, प्लीज़ सिया थोड़ा टाइम मुझे दे दो। तो सिया कहता है मैं तुम्हें इतने दिन से टाइम ही तो दे रहा हूँ और वैसे भी मैंने तुम्हारे सामने एक शर्त भी रखी थी कि अगर तुम मेरा पैसा नहीं चुका सकती तो मुझे लाडा दे दो, अगर तुम मुझे लाडा दे दोगी तो मैं तुम्हारे सारे पैसे माफ़ कर दूंगा। तो सोई कहती है अभी लाडा के पापा की मौत हुई है, मैं लाडा से इस बारे में बात नहीं कर सकती, मैं बहुत जल्द लाडा से इस बारे में बात करूंगी, बस मुझे थोड़ा सा टाइम दे दो सिया। तो सिया कहता है ठीक है मैं तुम्हें थोड़ा सा टाइम दे रहा हूँ लेकिन ज़्यादा नहीं दूंगा। इधर तैन उन दोनों की सारी बातें सुन लेता है तो उसे बहुत ही अजीब लगता है कि आखिरकार ये सब क्या चल रहा है। आगे तैन शोक सभा को अटेंड करके घर वापस जा रहा होता है तो रास्ते में उसका टायर पंचर हो जाता है। तो तैन समझ जाता है कि ये सारा कारनामा लाडा का है और लाडा अपनी बचकानी हरकतों से उससे बदला लेना चाहती है। तो तैन को लाडा के इस कारनामे से भी बुरा नहीं लगता और वो खुशी खुशी इसे भी एक्सेप्ट कर लेता है। अगले दिन तैन अपनी बेटी से बात करने की कोशिश करता है पर उसकी बेटी उसे इग्नोर करके अपने चाचा ताई से बात करती है और काबी सिर्फ अपने चाचा की ही बात मानती है और अपने पापा से बात भी नहीं करती। तो तैन को बहुत ही बुरा लगता है। तो ताई कहता है वो अभी बच्ची है, बस उसे थोड़ा सा टाइम दो, वो ठीक हो जाएगी। तो तैन कहता है जब से वान की मौत हुई है कावी पूरी तरह बदल गई है, वो पहले बहुत ही अच्छी बच्ची हुआ करती थी, सबकी बात मानती थी और वो अपने पापा से बहुत प्यार करती थी, लेकिन अब वो अपने पापा से प्यार नहीं करती, वो बस अपने पापा से नफरत करती है। वो हमेशा अपने पापा से उखड़ी उखड़ी रहती है और हमेशा जिद करती रहती है। तो ताई कहता है, भाई टेंशन मत लो, वो बच्ची है, वो ठीक हो जाएगी। आगे ताई तेन से पूछता है, भाई आप बहुत ही परेशान लग रहे हो, आखिरकार क्या बात है? तो तेन ताई को पूरी बात बता देता है। तो ताई कहता है, भाई मुझे पता है लाडा के साथ बहुत बुरा हुआ है और उसका ये सब करना स्वाभाविक है, लेकिन उसे समझना होगा ये सब एक्सीडेंट था, तुमने जानबूझकर उसके पापा को नहीं मारा, इसलिए आज तुम मुझे शोक सभा में लेकर जाना, मैं लाडा से बात करूंगा। और तुम्हें पता है ना कि मैं लड़कियों से बात करने में कितना माहिर हूँ कि लड़कियां मेरी बात ही नहीं काट पाती क्योंकि मेरा चार्म उन पर जो चल जाता है। तो तैन कहता है, भाई अब तो तू शादी कर ले, अब तो तुम्हारी उम्र भी बीती जा रही है, कब तक तू लड़कियों के पीछे घूमता फिरेगा। तो ताई कहता है, आपको पता है ना भाई, जिस लड़की को मैं ढूंढ रहा हूँ वैसी लड़की इस दुनिया में बनी ही नहीं है। आगे वो लोग फिर से शोक सभा में जाते हैं। तो सोई और सोनू को जैसे पता चलता है कि ताई तेन का भाई है तो वो लोग ये बात जानकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं। पर सोई के मन में तो लड्डू फूटने लगते हैं क्योंकि उसके दोनों हाथ में लड्डू होते हैं। तो सोई अपनी बेटी को कहती है, तुम्हें इन दो लड़कों में जो भी पसंद है तुम उसके साथ अपना टाका भिड़ा लो ताकि तुम्हारा फ्यूचर सिक्योर हो जाए। तो सोनू कहती है, मॉम मैंने आपको कितनी बार कहा है मुझे इन सब झमेले में मत फंसाइए, मैं ऐसे वैसे लड़कों से शादी नहीं करूंगी, मैं उसी से शादी करूंगी जिससे मैं प्यार करूंगी। तो सोई कहती है, आज तक तो तुम्हारा कोई बॉयफ्रेंड नहीं बन पाया, आगे तुम्हें कौन सा लड़का मिलेगा। तो सोनू अपनी मॉम की बातों को इग्नोर करके वहां से चली जाती है। आगे ताई लाडा से मिलता है और उसे समझाने की कोशिश करता है कि उसके भाई ने ये सब कुछ जानबूझकर नहीं किया है, इसलिए प्लीज़ वो उसे माफ़ कर दे। और ताई लाडा को बड़े प्यार से समझाता है। तो लाडा ताई के सामने एक्टिंग करने लगती है कि वो समझ गई है और ताई यही बात सोच सोच कर खुश हो रहा होता है कि लाडा उसके चार्म में पूरी तरह फंस गई। और ताई अपने भाई के सामने जाकर तरी मारने लगता है कि मैंने आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है, वो लड़की आपको परेशान नहीं करेगी। पर लाडा अपनी हरकतों से बाज नहीं आती और वो तेन के साथ ताई को भी सबक सिखाती है। तो बेचारा ताई ये सब देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और तेन ताई का मजाक बनाने लगता है। सोनू को जब लाडा की इस हरकत के बारे में पता चलता है तो वो लाडा को समझाती है कि उसे ये सब नहीं करना चाहिए। तो लाडा अपनी बहन के सामने तो कह देती है कि वो आइंदा से ऐसी हरकत नहीं करेगी, पर वो मन ही मन में तेन से बदला लेने का प्लान बना रही होती है। अगले दिन वो लोग फिर से शोक सभा में जाते हैं। तो लाडा जब भी तैन को देखती है उसका गुस्सा सातवें आसमान पर ही पहुंच जाता है। तो तैन लाडा से बात करने की कोशिश करता है पर लाडा उसकी एक बात भी नहीं सुनती। तो तैन कहता है, अगर तुम्हें मुझसे बदला लेना है तो सिर्फ मुझसे बदला लो, इन सब में मेरे भाई को मत घसीटो। तो लाडा कहती है, अगर ऐसी बात है तो ठीक है, आज से मैं सिर्फ आपसे ही बदला लूंगी। और लाडा ये कहकर चली जाती है। आगे शोक सभा खत्म हो जाती है तो तैन उन लोगों को लिफ्ट देता है घर छोड़ने तक का। तो लाडा तैन के साथ जाने के लिए मना कर देती है, लेकिन जब सोनू लाडा को समझाती है तो लाडा मान जाती है, लेकिन अपनी कलाकारी से बाज नहीं आती और पूरी प्लानिंग के साथ वो तैन की गाड़ी में ढेर सारे मेढक छोड़ देती है और अपने घर उतर जाती है।
आगे वो दोनों भाई जब घर जा रहे होते हैं तो रास्ते में उन लोगों को मेढक की टर टर की आवाज़ आती है। जब वो लोग बैग खोल कर देखते हैं तो उन दोनों का एक्सीडेंट होते होते बच जाता है। तो ताई को इस बात पर बहुत ही गुस्सा आता है और वो सीधा लाडा के घर जाता है उसकी वाट लगाने के लिए। तो लाडा तेन को कहती है, आपने कहा था कि मैं आपके साथ कुछ भी करूँ, आप कुछ भी नहीं कहेंगे, लेकिन आप तो यहाँ पर मेरी आंटी के सामने मेरी ही शिकायत लगाने के लिए आ गए। तो ताई कहता है, मेरा भाई तो यहाँ पर आना भी नहीं चाहता था, लेकिन मैं उसे यहाँ पर ज़बरदस्ती लेकर आया हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी इस बचकानी हरकत की वजह से मेरे भाई को कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। तुम्हारे आज इस हरकत की वजह से हम दोनों का एक्सीडेंट होते होते बच गया। क्या तुम कुछ भी करने से पहले जरा सा भी नहीं सोचती? तो सोई इस बात पर लाडा पर बहुत ही गुस्सा करती है और उसे माफ़ी मांगने को कहती है, पर लाडा उन लोगों से माफ़ी नहीं मांगती, उल्टा गुस्सा होकर वहाँ से चली जाती है। आगे तेन लाडा के पास जाता है और उसे बात करने की कोशिश करता है और उसे समझाने की भी कोशिश करता है कि उसने उसके पापा को नहीं मारा, वो बस एक एक्सीडेंट था। पर लाडा उसकी एक बात भी नहीं सुनती और उस पर खूब गुस्सा करती है और कहती है, तुम्हारी वजह से ही मेरे पापा की मौत हुई है और तुम्हारी वजह से आज मेरे पापा मेरे पास नहीं है, मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूंगी, मैं तुमसे पूरी ज़िंदगी नफरत करूंगी। और लाडा ये कहते कहते बेहोश हो जाती है। तो तेन को लाडा के लिए बहुत बुरा लगता है। तो तेन उसे हॉस्पिटल लेकर जाता है और उसकी केयर करता है। इधर सोनू और ताई की नज़दीकियाँ भी धीरे धीरे बढ़ने लगती है और सोनू को धीरे धीरे ताई से प्यार भी होने लगता है। आगे लाडा को होश आता है तो सोनू लाडा को बताती है कि कल तेन उसे हॉस्पिटल लेकर आया था और तेन उसके लिए बहुत ही फिक्रमंद था, इसलिए प्लीज तुम तेन के साथ इस तरह बिहेव मत करो, उसकी कोई भी गलती नहीं है इन सब में। पर लाडा पर सोनू के किसी बात का भी कोई असर नहीं होता और उसके दिल में ताई को लेकर कोई भी रहम दिली नहीं जागती। इधर मोन एक मौका भी नहीं छोड़ती काविन को भड़काने से और उसके दिमाग में ये बात सेट करने की कोशिश करती कि वो अपने पापा से कहे कि उसे उसके पास रहने दे। आगे तेन फिर से लाडा के पास जाता है उसकी देखभाल करने के लिए। तो लाडा जब भी तेन का चेहरा देखती है उसका गुस्सा तो सातवें आसमान पर ही पहुंच जाता है और लाडा तेन को वहां से जाने को कहती है। तो तेन कहती है, सोनू यहाँ पर नहीं है, वो अभी शोक सभा में काम कर रही है और जब तक वो नहीं आ जाती तब तक मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा और मैं ही तुम्हारा ख्याल रखूंगा। तो लाडा तेन को भगाने की बहुत कोशिश करती है पर तेन नहीं भागता और लाडा का ख्याल रखता है। इधर गांडा ताई से मिलने के लिए आती है। एक्चुअली गांडा ताई की गर्लफ्रेंड होती है। तो गांडा ताई को अपने दोस्त के बर्थडे पार्टी पर उसके साथ जाने को कहती है। तो ताई कहता है, मैं तुम्हारे साथ पार्टी पर जरूर चलूंगा, लेकिन उससे पहले मुझे शोक सभा में जाना होगा। आज मेरा भाई उस शोक सभा में नहीं जा सकता, इसलिए मुझे उसके बदले वहाँ पर जाकर वहाँ की बागडोर को संभालना होगा, इसलिए मुझे थोड़ा टाइम लग जाएगा। तो गांडा कहती है, कोई बात नहीं। आगे ताई शोक सभा में जाता है और वहाँ जाकर वो सोनू की हेल्प करता है। तो सोई जब उन दोनों को एक साथ देखती है उसके मन में तो लड्डू फूटने लगते हैं और उसे लगता है कि उसकी बेटी ताई से प्यार करती है।
इसलिए सोई उन दोनों को एक साथ छोड़ देती है ताकि वो दोनों साथ में टाइम स्पेंड कर सके और एक दूसरे को जानने की कोशिश करे। दूसरी तरफ तैन लाडा से बात करने की कोशिश करता है और उसे समझाने की भी कोशिश करता है, पर लाडा उसकी एक बात भी नहीं सुनती और वो हॉस्पिटल से घर जाने की जिद करती है। तो तैन को मजबूरन लाडा को घर छोड़ना पड़ता है। आगे तैन लाडा को घर छोड़ने के लिए जाता है तो वो लाडा को सीट बेल्ट बांधने को कहता है, पर लाडा उसकी बात ही नहीं सुनती। तो तैन को मजबूरन सीट बेल्ट बांधना पड़ता है, जिस चक्कर में वो दोनों एक दूसरे के काफी करीब आ जाते हैं। आगे तैन लाडा को कहता है, तुमने सुबह से अभी तक कुछ भी नहीं खाया, चलो कुछ खाना खा लो। तो लाडा कहती है, मुझे भूख नहीं है, मैं घर जाना चाहती हूँ। तो तैन कहता है, अगर तुम अच्छे से खाना खाओगी तो मैं तुम्हें एक बात बताऊंगा। तो लाडा कहती है, क्या? तो तैन कहता है, तुम्हारे पापा मरने से पहले मुझे तुम्हारे बारे में कुछ कह कर गए थे, अगर तुम जानना चाहती हो कि तुम्हारे पापा ने आखिरी वक्त में मुझे क्या कहा था तो चुपचाप मेरे साथ चलो और खाना खाओ। तो लाडा अपने पापा की बात जानने के लिए तैन के साथ चली जाती है और उसके साथ मिलकर खाना खाती है और कहती है, मैंने सारा खाना खा लिया, अब बताओ मेरे पापा ने तुम्हें क्या कहा था। तो तैन कहता है, तुम्हारे पापा ने मरने से पहले मुझे तुम्हारी जिम्मेदारी सौंप कर गए थे, उन्होंने मुझसे प्रॉमिस लिया था कि उनके जाने के बाद मैं तुम्हारा ख्याल रखूं। तो लाडा जैसे ये सुनती है वो पूरी तरह इमोशनल हो जाती है और वहां से दौड़ते हुए बाहर चली जाती है और बाहर जाकर खूब रोती है कि तभी वहां पर तैन आ जाता है और लाडा को इस तरह रोते हुए देखकर उसे भी बुरा लगता है। और वो लाडा को कहता है, तुम जितना चाहे उतना रो सकती हो, रोने से तुम्हारा दिल हल्का हो जाएगा। तो लाडा तैन के कंधे पर सर रखकर खूब रोती है और अपना मन हल्का करती है। आगे तैन उसे घर छोड़ता है तो लाडा कहती है, अगर मेरे पापा ने आखिरी वक्त में तुम्हें ये कहा था कि तुम मेरी जिम्मेदारी उठाओ तो तुम्हें ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं अपना ख्याल खुद रख सकती हूँ और अपनी जिम्मेदारी भी खुद उठा सकती हूँ, तुम्हें ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और लाडा ये कहकर वहाँ से चली जाती है। आगे लाडा सोनू से बातों ही बातों में ये बात पूछती है कि क्या कोई अनजान आदमी किसी अनजान आदमी को अपनी बेटी की जिम्मेदारी सौंप सकता है? तो सोनू कहती है, ऐसा हो ही नहीं सकता, कोई भी अनजान आदमी अपनी प्यारी बेटी की जिम्मेदारी किसी अनजान आदमी के हाथ नहीं सौंप सकता जिसे वो जानता भी नहीं। वैसे तुम ये बात क्यों पूछ रही हो? तो लाडा कहती है, बस मैं ऐसे ही पूछ रही थी। आगे लाडा को तैन की किसी बात पर भरोसा नहीं होता और उसे लगता है कि उसके पापा उसकी जिम्मेदारी एक अनजान आदमी को तो बिल्कुल भी नहीं सौंप सकते। इधर तैन लाडा को लेकर बहुत ही परेशान रहता है तो ताई कहता है, भाई आप इतने परेशान क्यों हो, आपसे जो हो सकता था आपने वो सब किया, इसलिए अपने आप को बुरा फील करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो तैन कहता है, लाडा कावी की तरह जिद्दी है, वो कोई भी बात नहीं समझती, लेकिन मैंने उसके पापा को प्रॉमिस किया है तो मैं अपना वादा ज़रूर निभाऊंगा और उसका ख्याल रखूंगा। अगली सुबह तैन अपनी बेटी के साथ ब्रेकफास्ट कर रहा होता है, पर उसकी बेटी ब्रेकफास्ट नहीं करती, उल्टा उसकी किसी बात का जवाब नहीं देती और सिर्फ जिद्दीपना करती है कि तभी उधर से मौन आती है। तो कावी जैसे ही मौन को देखती है उसे देखते ही वो खुश हो जाती है और उसकी बात मानकर वो खाना भी खाने लगती है। तो तैन ये सब देखकर पूरी तरह हैरान होता है। आगे तैन मौन को कहता है, मेरी बेटी की वजह से तुम्हें बहुत सारी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता होगा ना, पता नहीं क्यों आजकल कावी बहुत ही जिद्दी हो गई है, मेरी एक बात भी नहीं सुनती। तो मौन कहती है, वो अभी छोटी बच्ची है, उसे बस थोड़ा टाइम दो, बिना माँ की बच्ची है इसलिए थोड़ी जिद्दी हो गई है, वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगी।
और मौन यहाँ पर तेन पर डोरे डालने लगती है। तो तेन उसकी किसी बात का जवाब नहीं देता और काम का बहाना बनाकर वहाँ से चला जाता है। तो बेचारी मोन के प्लान पर तो पानी ही फिर जाता है। अगले दिन लाडा के पापा की शोक सभा का आखिरी दिन होता है। तो लाडा अपने पापा को याद करके खूब रोती है और सिया उसे पागलों की तरह घूरता है। तो तेन ये सब नोटिस करता है और वो अपने भाई को कहता है, क्या तुम इस बंदे के बारे में पता लगा सकते हो? क्योंकि मुझे ये बंदा अजीब लग रहा है। तो ताई कहता है, ठीक है, मैं इस बारे में पता लगाऊँगा। अगले दिन लाडा की टीचर लाडा को बुलाती है और कहती है, तुम्हारा एग्ज़ाम बहुत ही ख़राब गया है, अगर तुमने पढ़ाई पर ध्यान नहीं दिया तो तुम यूनिवर्सिटी नहीं जा पाओगी, इसलिए प्लीज़ पढ़ाई पर ध्यान दो। तो लाडा कहती है, ठीक है टीचर। आगे लाडा अपनी दोस्तों से बात करती है तो उसकी दोस्त उसे चेयरअप करने की कोशिश करती है और कहती है, मुझे पता है तुम्हारे साथ बहुत बुरा हुआ, लेकिन इन सबको सोच सोच कर तुम अपनी लाइफ तो बर्बाद नहीं कर सकती ना। तुम्हारे पापा का सपना था तुम्हें यूनिवर्सिटी में जाता ही देखना, तुम्हारे पापा यहाँ पर नहीं है, कम से कम उनके सपने को तो पूरा करो। तो लाडा कहती है, तुम लोग सही कह रही हो, अब से मैं सिर्फ अपनी पढ़ाई पर ध्यान दूंगी और अपने पापा के सपने को पूरा करूंगी। दूसरी तरफ सोई अपनी हरकतों से बाज नहीं आती और वो फिर से तैन के पास चली जाती है पैसे मांगने के लिए, और इस बार तो वो लाडा की पढ़ाई का बहाना बनाकर तैन से पैसे निकलवाने की कोशिश करती है और उसके सामने ये झूठ बोलती है कि पैसों की वजह से लाडा अपनी पढ़ाई कंप्लीट करना नहीं चाहती। तो तैन कहता है, मैं इस बारे में लाडा से बात करूंगा। तो सोई इस बात को छुपाने के लिए तैन को मैनिपुलेट करती है और कहती है, वैसे भी लाडा तुमसे बात करना पसंद नहीं करती, जब भी वो तुम्हें देखती है वो गुस्सा हो जाती है, अगर तुम उसे इस बारे में बात करोगे तो वो कभी भी तुम्हारे पैसे नहीं लेगी। और सोई तेन को इमोशनली ब्लैकमेल करके उससे पैसे निकलवाने की कोशिश करती है, पर तेन उसे एक भूटी कोड़ी भी नहीं देता। तो बेचारी सोई को खाली हाथ ही घर वापस आना पड़ता है। आगे जब सोनू को अपनी मॉम की इस हरकत के बारे में पता चलता है तो वो अपनी मॉम को कहती है, मॉम आप ऐसी हरकत कैसे कर सकती हैं, उन लोगों ने ऑलरेडी हमें बहुत सारा पैसा दिया है और आप फिर से उनके पास पैसे मांगने के लिए चली गई। तो ये कहती है, तो क्या हो गया, मैंने तो बस उनसे थोड़े से पैसे मांगे थे, अगर वो मुझे थोड़े से पैसे दे ही देते वो कोई गरीब नहीं हो जाते, लेकिन उन्होंने मुझे एक भूटी कोड़ी नहीं दी, इसलिए मैं तुम्हें कह रही हूँ बेटा, उस खानदान के किसी लड़के को पटाकर उससे शादी कर लो, उससे हमारी लाइफ पूरी तरह सेट हो जाएगी। तो सोनू कहती है, मॉम आप फिर से शुरू हो गई, आप इतना पैसों के पीछे क्यों पड़ी हुई हैं? तो सोई कहती है, तो मैं क्या करूं, हमारे परिवार में फाइनेंशियली प्रॉब्लम है, अगर मैं ऐसी हरकत नहीं करूंगी तो हमारा घर कैसे चलेगा। तो सोनू कहती है, मॉम मैं भी काम करती हूँ और इतना तो कमा ही लेती हूँ जिससे मैं अपने परिवार का खर्चा उठा सकूँ, और मैं लाडा की पढ़ाई का खर्चा उठा लूंगी मॉम, आप टेंशन मत लो। तो सोई कहती है, मैं लाडा की पढ़ाई में एक भूटी कोड़ी भी खर्च नहीं करूंगी, इसलिए मैं उसकी पढ़ाई बंद कर रही हूँ। तो सोनू जैसे ये बात सुनती है वो तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है, मॉम आप ऐसा नहीं कर सकती, आप लाडा की लाइफ के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकती, मैं आपको ऐसा करने नहीं दूंगी। तो सोई सोनू की एक बात भी नहीं सुनती और वो सीधा लाडा के पास जाती है और उसे कहती है, बेटा मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हारी पढ़ाई का खर्चा नहीं उठा सकती क्योंकि हमारे घर पर बहुत कर्जा है। तो लाडा कहती है, आंटी आपके कहने का क्या मतलब है? तो सोई लाडा को बताती है कि उसके पापा को जुए की लत और इसी जुए की लत की वजह से उन्होंने इस घर को गिरवी रख दिया और हमारे ऊपर ढेर सारा कर्जा हो गया है। अगर हमने ये कर्जा टाइम पर नहीं चुकाया तो वो लोग हमारे साथ कुछ भी कर सकते हैं। तो लाडा को बिलीव नहीं होता कि उसके पापा एक जुआरी थे, पर सोई लाडा के दिमाग में इस तरह बातें घुसाती है कि लाडा को भी बिलीव हो जाता है। तो लाडा कहती है, आंटी आप टेंशन मत लो, मैं आपकी फाइनेंशियली हेल्प करने की बहुत कोशिश करूंगी, मैं पढ़ाई के साथ साथ काम करूंगी पर अपनी पढ़ाई नहीं छोड़ूंगी, इसलिए आप मेरी फिक्र मत करो। और लाडा ये कहकर चली जाती है। तो बेचारी सोई के प्लान पर तो पूरी तरह पानी फिर जाता है, क्योंकि उसे लगा अगर लाडा को इस बारे में पता चल जाएगा तो वो तेन से कुछ पैसे मांगेगी, पर लाडा तेन का नाम सुनते ही गुस्से में आ जाती है। इधर सोनू को जब इस बारे में पता चलता है तो उसे भी इस बात पर बिल्कुल भी बिलीव नहीं होता कि उसके अंकल एक जुआरी थे। तो वो अपनी मॉम से पूछती है, क्या ये बात सच है मॉम? तो सोई कहती है, तो क्या मैं झूठ बोलूंगी, तुम्हारे अंकल एक जुआरी थे और उन्हीं की वजह से आज हमें इतनी सारी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। तो सोनू अपनी मॉम की बातें सुन लेती है और वहाँ से चली जाती है, पर उसे इस बात पर बिल्कुल भी बिलीव नहीं होता और उसे लगता है कि उसकी मॉम कुछ ना कुछ जरूर छुपा रही है। वेल सोनू का शक सही भी होता है। एक्चुअली लाडा के पापा जुआरी नहीं थे बल्कि सोई जुआरी थी और उसने जुआ के चक्कर में बहुत सारा कर्जा अपने सर पर भी चढ़ा लिया होता है। जब इस बारे में लाडा के पापा को पता चला था तो वो पूरी तरह शॉक्ड हो गए थे कि उनकी वाइफ ने गैंगस्टर से इतना बड़ा कर्जा अपने सर पर चढ़ा लिया है। तो सोई अपने कारनामे को छुपाने के लिए अपना सारा इल्जाम लाडा के पापा पर लगा देती है और इस बारे में किसी को भनक भी नहीं पड़ती। इधर लाडा अपनी दोस्त से अपनी प्रॉब्लम को शेयर करती है तो उसकी दोस्त कहती है, मेरी नज़र में तुम्हारे लिए एक नौकरी है, अगर तुम करना चाहो तो। लाडा कहती है, थैंक यू सो मच मेरी दोस्त, मुझे उस नौकरी की ज़रूरत है, प्लीज़ मुझे वो दिलवा दो। तो उसकी दोस्त कहती है, ठीक है, मैं स्कूल वालों से तुम्हारे लिए बात करूंगी। आगे तेन लाडा से मिलने के लिए स्कूल आता है और उसे अपने साथ बाहर लेकर जाता है और तेन लाडा को समझाने की कोशिश करता है कि अगर उसे फाइनेंशियली प्रॉब्लम है जिस वजह से तुम अपनी पढ़ाई छोड़ रही हो तो मैं तुम्हारी फाइनेंशियली कंडीशन की सारी जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार हूँ, तुम्हें इन सब के बारे में टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आज से तुम्हारा सारा खर्चा मैं उठाऊंगा, बस तुम अपने पढ़ाई पर ध्यान दो। तो लाडा को इस बात पर बहुत ही गुस्सा आता है और वो कहती है, मुझे तुमसे कोई भीख नहीं चाहिए, तुम्हारी वजह से मेरे पापा की मौत हुई है जिसके लिए मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूंगी और तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे पैसे लेकर अपने को और गिरा दूं। और यहाँ पर लाडा और तेन में बहस हो जाती है। तो तेन कहता है, आखिरकार मैं तुम्हारे लिए ऐसा क्या करूं जिससे तुम मुझे माफ कर दो। तो लाडा कहती है, मुझे तुम्हारी जिंदगी चाहिए, क्या तुम दे सकते हो? और लाडा ये कहकर वहां से चली जाती है। तो तेन को बहुत ही बुरा लगता है क्योंकि उसके इतनी कोशिश करने के बावजूद भी लाडा उसकी एक बात भी नहीं सुन रही होती है। अगले दिन लाडा अपने काम पर जा रही होती है और वो रास्ते में बात करते हुए जा रही होती है, जिस चक्कर में उसका एक्सीडेंट होते होते बच जाता है क्योंकि सही टाइम पर तैन आ जाता है और लाडा को बचा लेता है। तो जिस गाड़ी से लाडा का एक्सीडेंट होने वाला होता है उस गाड़ी से बंदा निकलकर लाडा को खूब डांटता है और कहता है, तुम्हारा ध्यान कहाँ था, अगर तुम्हारे साथ कुछ भी हो जाता तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेता।
तुम जैसे लोगों की प्रॉब्लम ही यही है, तुम लोग गलती भी खुद करते हो और इल्ज़ाम भी दूसरों पर लगाते हो। तो तैन उस बंदे से माफ़ी मांगता है और उस बंदे से अच्छे से बात करता है और इस बात को यहीं पर रफा दफा कर देता है। तो लाडा इस एक्सीडेंट की वजह से थोड़े सदमे में चली जाती है, पर वो तैन से कोई बात नहीं करती और अपना फ़ोन एक्सीडेंटली वहीं पर छोड़कर चली जाती है। तो तैन उसके फ़ोन को उठा लेता है और अपनी बेटी के पास चला जाता है। तो उसकी बेटी उल्टा उस पर गुस्सा करने लगती है क्योंकि उसने उससे प्रॉमिस किया होता है कि वो उसके लिए स्नैक्स लाएगा, पर वो खाली हाथ ही गाड़ी के अंदर आ जाता है। तो कावी इस बात पर अपने पापा से बहुत ही गुस्सा हो जाती है और वो बात भी नहीं करती। तो बेचारा तैन परेशान हो जाता है कि वो अपनी बेटी को कैसे समझाए। इधर सिया सोई को धमकी देता है कि अगर लाडा प्यार से नहीं मान रही तो उसके साथ जबरदस्ती करो। तो सोई कहती है क्या ये सब लाडा के साथ करना ठीक होगा? तो सिया कहता है अगर तुम उस प्यारे से घर में रहना चाहती हो तो तुम्हें मेरी बात माननी ही होगी। तो सोई को मजबूरन सिया के प्लान में उसका साथ देना पड़ता है। इधर लाडा उस एक्सीडेंट के बारे में सोच रही होती है और उसके दिल में कसम कस रहती है कि क्या सच में तेन की उस दिन कोई गलती नहीं थी, क्या वो सिर्फ एक एक्सीडेंट था? और बेचारी लाडा यही सब सोच सोच कर पूरी तरह परेशान रहती है। इधर तेन लाडा के फोन में उसकी सारी पिक्चर्स को बड़े प्यार से देख रहा होता है कि तभी उधर से ताई आता है और तेन को सिया के बैकग्राउंड के बारे में बताता है कि वो एक नंबर का कमीना इंसान है, वो बहुत सारे इलीगल काम करता है। वैसे तुम उस इंसान के बारे में क्यों जानना चाहते थे, मुझे इस बारे में बताओ। तो तेन उसे पूरी बात बता देता है। तो ताई ये बात सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और वो तेन को कहता है हमें लाडा को सिया से बचा कर रखना होगा क्योंकि सिया एक नंबर का कमीना इंसान है और वैसे भी हम लोग ये भी नहीं जानते कि लाडा की सौतेली माँ उसके साथ क्या करेगी। वैसे भाई अगर आपको कभी भी मेरी हेल्प की जरूरत पड़े तो बेहिचक आप मेरे पास आना, मैं आपकी हेल्प जरूर करूंगा। तो तेन क्या कहता है सच में भाई तुम मेरी हेल्प करोगे तो तुम लाडा से शादी कर लो, इससे मेरी सारी परेशानी दूर हो जाएगी और तुम्हारे साथ लाडा बहुत खुश भी रहेगी। वैसे भी तुम्हारी शादी की उम्र हो ही गई है तो तुम लाडा से शादी कर लो ना। तो ताई कहता है भाई आप उस शैतान बच्ची को मेरे मत्थे मरना चाहते हैं? बिल्कुल भी नहीं, मैं उस बच्चे को नहीं झेल सकता, लेकिन मेरे पास एक ऐसा इंसान जो उस बच्चे के लायक है और वो पूरी जिंदगी उसका ख्याल रख सकता है। तो तैन ये बात सुनकर खुश हो जाता है और कहता है बताओ कौन है? तो ताई कहता है भाई आप, आप लाडा से शादी कर लो ना, आप उसका अच्छे से ख्याल भी रख पाओगे। तो तैन कहता है क्या तुम्हारा दिमाग घास चरने गया है? तुम्हें पता है वो मुझसे दस साल छोटी है और हम दोनों के बीच ऐसा वैसा कुछ भी नहीं हो सकता। तो ताई कहता है भाई आप झूठ मत बोलो, आपकी शक्ल को देखकर लगता है कि आप भी उसे धीरे धीरे पसंद करने लगे हो। और यहाँ पर ताई अपने भाई की ही टांग खींचने लगता है। अगले दिन लाडा अपने काम पर जाती है तो वहाँ पर उसकी मुलाकात काविन से हो जाती है। तो काविन बहुत ही मिसबिहेव करती है, ना ही वो टीचर की बातें सुनती है और ना ही वो किसी क्वेश्चन का आंसर। तो टीचर काविन की ऐसी हरकत से पूरी तरह परेशान हो जाते हैं। तो टीचर लादा को काविन की जिम्मेदारी देते हैं कि वो उसका होमवर्क करवाए। तो लाडा काविन को उसका होमवर्क करने को कहती है।
पर काविन लाडा की एक बात नहीं सुनती, उल्टा उसे इग्नोर मारती है। तो लाडा को भी गुस्सा आ जाता है और वो ज़बरदस्ती काविन से होमवर्क बनवाने लगती है कि तभी वहाँ पर टीचर आ जाती है और लाडा को समझाती है कि हम लोग बच्चों को इस तरह ट्रीट नहीं कर सकते, अगर इसने अपने पेरेंट्स को शिकायत कर दी तो हमारी वाट लग जाएगी। तो लाडा कहती है, ये बच्ची बहुत ही जिद्दी है, इसे मैंने कितनी बार कहा होमवर्क बनाने को, पर ये मेरी बात ही नहीं सुन रही। तो टीचर कहती है, जो भी है तुम बच्चों के साथ इस तरह बिहेव नहीं कर सकती। तो लाडा कहती है, ठीक है। अगले दिन तेन लाडा के घर जाता है उसका फोन रिटर्न करने के लिए। तो सोई इस मौके का फायदा उठाकर तेन को अपने घर के अंदर लेकर जाती है और उसे डिनर पर भी इनवाइट करती है ताकि सोई इसी जरिए से अपनी बेटी को तेन के साथ सेट कर सके। और सोई एक मौका भी नहीं छोड़ती तेन के सामने सोनू की तारीफ करने से। तो लाडा जैसे ही तेन को देखती है उसका गुस्सा तो सातवें आसमान पर ही पहुंच जाता है और वो तेन को भगाने की कोशिश करती है, पर तेन लाडा के कहने पर भी नहीं जाता और वो उन लोगों के साथ डिनर करता है। तो तेन को सोनू का खाना बहुत ही अच्छा लगता है और वो कहता है, तुम इतना अच्छा खाना बनाती हो तो क्यों ना तुम मेरे होटल में आकर काम करो और लोगों तक अपना खाना पहुंचाओ। और तेन सोनू के सामने एक जॉब ऑफर रखता है तो सोनू को ये जॉब ऑफर अच्छा लगता है और वो उसे एक्सेप्ट कर लेती है। तो लाडा को बहुत ही गुस्सा आता है और वो तेन से बदला लेने के लिए उसके कॉपी में ढेर सारा नींबू मिला देती है। तो तेन उस कॉफ़ी को पीने ही वाला होता है कि तभी उसे घर से कॉल आ जाता है और वो उस कॉफ़ी को नहीं पीता और वहाँ से चला जाता है और लाडा का प्लान धरा का धरा ही रह जाता है। आगे तेन घर आता है तो काविन की नैनी उसे बताती है कि तेन बहुत ही बदमाशी कर रही है और वो बहुत ही जिद कर रही है और उसने अपने रूम का तो पूरा सामान भी इधर उधर फेंक दिया है। तो तेन काविन के रूम में जाता है और उसे समझाने की कोशिश करता है, पर काविन तेन की एक बात भी नहीं, उल्टा गुस्से से जाकर सो जाती है। तो बेचारा तेन अपनी बेटी की ऐसी हालत को देखकर पूरी तरह परेशान हो जाता है और उसे समझ में नहीं आता कि वो अपनी बेटी का मूड ठीक करे तो करे कैसे। आगे तेन को अपनी वाइफ वान की याद आती है जब उसकी वाइफ ने उसे कहा था, अगर मैं फ्यूचर में तुम लोगों के साथ नहीं रही तो तुम प्लीज काविन का अच्छे से ख्याल रखना। तो तेन कहता है, तुम ऐसी बातें क्यों कर रही हो वान, तुम्हें कुछ भी नहीं होगा, तुम पूरी जिंदगी मेरे और काविन के साथ रहोगी। तो वान कहता है, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है तेन, इसलिए तुम मुझसे प्रॉमिस करो। तो तेन अपनी वाइफ को प्रॉमिस कर देता है, पर वो बहुत इमोशनल भी हो जाता है। आगे तेन अपनी वाइफ की बातों को याद करके बहुत ही सैड रहता है और अपने आप को कोसता है कि वो एक वादा भी नहीं निभा पाया। अगले दिन कावी फिर से स्कूल में बदमाशी करने लगती है, वो बच्चों के साथ लड़ाई झगड़ा करने लगती है। तो लाडा ये सब देखकर पूरी तरह परेशान हो जाती है, पर वो उसकी शिकायत टीचर से नहीं करती। तो काविन लाडा को कहती है, आपने मेरी शिकायत टीचर से क्यों नहीं की? तो लाडा कहती है, आखिरकार मैं तुम्हारी शिकायत टीचर से क्यों करूं? तो काविन कहती है, अगर आपने मेरी शिकायत की होती तो टीचर मेरे पेरेंट्स को बुलाकर मेरी शिकायत करती। तो लाडा कहती है, आखिरकार तुम ये सब क्यों कर रही हो, तुम क्या चाहती हो? तो काविन कहती है, मैं ये चाहती हूँ कि मौन आंटी रोज रात को मुझे आकर स्टोरी सुनाए ताकि मैं अच्छे से सो पाऊँ। तो लाडा कहती है, तुम्हें रात को स्टोरी सुने बिना नींद नहीं आती? तो कावी कहती है, मुझे नींद नहीं आती बिना स्टोरी सुने, मेरे पापा भी मुझे स्टोरी नहीं सुनाते, इसलिए मैं उनसे करती हूँ। तो लाडा कहती है, बस इतनी सी बात, अगर तुम्हें रात को स्टोरी सुनने का मन हो तो तुम मुझे कॉल कर देना, मैं तुम्हें अच्छे से स्टोरी सुनाऊंगी। लेकिन उसके लिए तुम्हें मुझसे एक प्रॉमिस करना होगा कि तुम कोई भी जिद नहीं करोगी और एक अच्छे बच्चे की तरह बिहेव करोगी, तभी मैं तुम्हें रात को स्टोरी सुनाऊंगी। तो कावी कहती है ठीक है। और इसी तरह कावी और लाडा में धीरे धीरे बॉन्डिंग बनने लगती है। आगे लाडा बुक्स खरीदने जाती है ताकि वो कावी को रात में स्टोरी सुना सके। तो वहाँ पर उसकी मुलाकात फिर से तेन से हो जाती है। तो तेन लाडा से हेल्प मांगता है कि वो बच्चों की कहानी वाली स्टोरी बुक चुनने में उसकी हेल्प करे, क्योंकि वो भी एक बच्ची है और उसे बच्चों की फीलिंग्स के बारे में ज़्यादा पता होगा। तो लाडा उसकी बातें सुन लेती है पर उस पर ध्यान नहीं देती और अपने काम में मग्न हो जाती है। तो तेन भी लाडा का पीछा नहीं छोड़ता। लाडा जो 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 बुक चूज करती है तेन भी वही वही बुक उठाता है। आगे वो दोनों बिल काउंटर पर जाते हैं तो लाडा के पास इतने पैसे नहीं वो सारे बुक्स खरीद पाए। तो तेन इसमें उसकी हेल्प करता है। तो लाडा कहती है जब मेरे पास पैसे आ जाएंगे मैं आपको रिटर्न कर दूंगी, और लाडा ये कहकर वहाँ से चली जाती है। आगे मॉल में तेन की मुलाकात मौन से हो जाती है। तो मौन को जैसे पता चलता है कि तेन अपनी बेटी को मनाने की कोशिश कर रहा है, तो मौन यहाँ पर उन दोनों के बीच और दूरियां बढ़ाने के लिए और अपनी इम्पोर्टेंस तेन के सामने और बढ़ाने के लिए वो तेन को अपनी बातों में इस तरह उलझाती है कि तेन अपने सारे बुक्स स्टोर पर ही भूल जाता है। आगे जब तेन घर आता है तो उसकी नैनी उसे बताती है कि आज कावी ने कोई भी बदमाशी नहीं की, उल्टा उसने सब कुछ अच्छे से किया और वो अभी अपना होमवर्क बना रही है। तो तेन ये बात सुनकर बहुत ही खुश होता है और वो अपनी बेटी के पास जाता है और कहता है तुम्हें हमेशा मुझसे शिकायत रहती है ना कि मैं तुम्हें स्टोरी नहीं सुनाता, आज रात मैं तुम्हें स्टोरी सुनाऊंगा क्योंकि मैंने तुम्हारे लिए ढेर सारे बुक्स खरीदे हैं। तो कावी ये बात सुनकर खुश हो जाती है और वो कहती है पापा दिखाओ ना आप कौन कौन से बुक लेकर आए हो। कि तभी तेन को याद आता है कि वो सारे बुक्स तो मॉल में ही भूल गया। तो वो अपनी बेटी को प्रॉब्लम बताता है पर उसकी बेटी उसकी एक बात भी नहीं सुनती और उसे लगता है कि उसके पापा उससे झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि तेन जब भी अपनी बेटी के लिए कुछ अच्छा करने जाता है वो उल्टा उसके साथ बुरा ही कर देता है, जिस वजह से काविन को अपने पापा पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं होता और इसी वजह से इन दोनों के बीच और दूरियां बढ़ती रहती है। आगे लाडा कावी को कॉल करके स्टोरी सुनाती है, जिसे सुनकर लाडा सो जाती है। तो तेन को ये सब देखकर अच्छा लगता है कि कम से कम उसकी बेटी आज चैन से तो सोएगी। इधर गांडा को ताई में जरा सा भी इंटरेस्ट नहीं रहता और वो उससे ब्रेकअप करने की प्लानिंग करने लगती है, क्योंकि ताई अमीर खानदान का बच्चा होने के बावजूद भी वो अपनी अमीरी किसी के सामने नहीं दिखाना चाहता। वो बस अपनी पुलिस ऑफिसर की सैलरी पर अपनी पूरी लाइफ काटना चाहता है, जिस वजह से गांडा को ताई में अब जरा सा भी इंटरेस्ट नहीं रहता, पर ताई को इस बारे में कुछ भी पता नहीं होता। इधर सोई सिया के साथ मिलकर अपनी दोनों बेटियों के साथ बीच पर जाती है घूमने के लिए और वो लाडा को बहुत ही सेक्सी लुक में तैयार करती है। तो सोनू लाडा को कहती भी है तुमने ये कैसे कपड़े पहने हैं? तो लाडा कहती है ये आंटी ने मुझे गिफ्ट किया है। तो वो मॉम से पूछती है कि ये सब क्या है मॉम, आपने इसे ऐसे कपड़े पहनने के लिए क्यों दिए? तो सोई कहती है इन कपड़ों में क्या खराबी है, कितने अच्छे तो लग रहे हैं, बेकार की बातें करना बंद करो सोनू, ठीक है।
इधर तेन भी अपने भाई के साथ मिलकर कावी को बीच पर ले जाने की प्लानिंग करता है और वो लोग पूरे रास्ते कावी का मूड ठीक करने की कोशिश करते हैं। इधर सोई अपनी तिक्रमबाजी से सिया को बुलाती है और अपनी बेटियों के सामने ऐसी नौटंकी करती है कि वो अनजाने में सिया से मिली है। तो सिया उन लोगों को लिफ्ट देता है बीच तक जाने के लिए। आगे सिया उन लोगों को अपने घर पर लेकर जाता है और कहता है, जब तक तुम लोग चाहो यहाँ पर रुक सकते हो। तो सोनू कहती है, मॉम, यहाँ पर तो सिर्फ़ दो ही कमरे हैं। तो सोई कहती है तो क्या हुआ? तुम मेरे साथ सो लेना और लाडा को अकेला रूम दे दो उसे सोने के लिए। तो सोनू कहती है, मॉम, मैं लाडा के साथ सो जाऊँगी, आप अकेले सो जाओ। तो सोई कहती है, नहीं, तुम मेरे साथ सोगी, मुझे रात को भूतों से डर लगता है। तो सोनू कहती है, मॉम, आप बहुत ही अजीब बिहेव नहीं कर रही, पहले तो आप अकेले ही सोती थी, अंकल के जाने के बाद भी आपने मुझे अपने पास सोने नहीं दिया, तो फिर आज मुझे आप अपने पास सोने को क्यों कह रही हैं? तो सोई कहती है, क्या तुम्हें अपनी माँ की जरा सी भी फिक्र नहीं है? जब तुम्हारी माँ कह रही है कि मुझे भूतों से डर लग रहा है तो मेरी बात समझो ना। तो लाडा कहती है, दीदी आप आंटी के साथ सो जाओ, मैं अकेले सो जाऊंगी। एक्चुअली ये सब सोई और सिया का प्लान रहता है ताकि लाडा रूम में अकेली रहे और आधी रात को सिया इसी मौके का फायदा उठाकर लाडा के रूम में घुसकर उसके साथ संबंध बना सके। आगे वो दोनों बीच पर घूमने के लिए जाते हैं और साथ में ढेर सारी मस्ती कर ही रहे होते हैं कि तभी लाडा की नज़र कावी पर पड़ जाती है। तो वो दोनों एक दूसरे को देखकर बहुत ही खुश हो जाते हैं कि तभी लाडा को पता चलता है कि कावी तेन की बेटी है। आगे वो सब साथ में मिलकर बीच पर एंजॉय करते हैं। तो कावी और लाडा एक दूसरे के साथ बहुत ही खेलते हैं और एंजॉय करते हैं और इधर ताई और सोनू एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करते हैं। इधर तेन जब अपनी बेटी और लाडा को एक दूसरे के साथ इतना घुला मिला और खुश देखता है तो उसके खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता और वो उन दोनों को देख देख कर बहुत ही स्माइल करता है। तो ताई ये सब देखकर बहुत ही खुश होता है और वो सोनू को बताता है, जब से भाभी की मौत हुई है तब से मैंने भाई को कभी भी इतना खुश होते हुए नहीं देखा। आज उनके जाने के बाद पहली बार भाई इस तरह मुस्कुराए हैं और ताई अपने भाई को इतना खुश देखकर बहुत ही खुश होता है। इधर का भी लाडा का पीछा ही नहीं छोड़ती तो ताई भी दोनों परिवार को क्लोज लाने के लिए सबको कहता है क्यों ना आज रात हम लोग साथ में डिनर करें। तो सोई भी डिनर के लिए हाँ कर देती है क्योंकि उसे अपनी बेटी सोनू की शादी उस खानदान में करवानी होती है। दूसरी तरफ सिया को जब पता चलता है कि वो दोनों डिनर के लिए उसके घर आ रहे हैं तो सिया को बहुत ही गुस्सा आता है और वो सोई को कहता है, तुम इतनी बड़ी बेवकूफ़ी कैसे कर सकती हो? तुम्हें पता है ना आज मेरी और लाडा की सुहागरात है, तुम हम दोनों के सुहागरात को इस तरह बर्बाद कैसे कर सकती हो? उन दोनों के रहते हुए मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा। तो सोई कहती है, तुम टेंशन क्यों लेते हो, वो लोग बस खाने के लिए आ रहे हैं, वो लोग खाना खाएंगे और यहाँ से चले जाएंगे और मैं ये मौका अपने हाथ से जाने नहीं दे सकती क्योंकि मुझे अपनी बेटी की शादी उस खानदान में करवानी है, इसलिए मुझे उन लोगों के करीब जाना ही होगा और उसके बाद तुम्हें लाडा के साथ जो करना है वो तुम करना, ठीक है। आगे वो लोग डिनर के लिए उसके घर आते हैं तो तेन और ताई को सिया का बिहेवियर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और सिया को भी उन दोनों के सामने बात करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और उसे डर भी लगा रहता है कि अगर उसकी पोल उन लोगों के सामने खुल गई तो उसकी तो वाट ही लग जाएगी। पर सिया अपनी हरकतों से बाज नहीं आता और वो लंगूरों की तरह लाडा को ताड़ता है और उसे ताड़ ताड़ कर अपने जी में पानी लाता है। तो तेन ये सब नोटिस कर रहा होता है और उसे बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है सिया पर पर बेचारा कुछ भी नहीं कर पाता। इधर सोनू और ताई भी एक दूसरे के धीरे धीरे करीब आने लगते हैं। सोनू को तो ताई से बिल्कुल प्यार ही हो गया होता है, पर ताई को सोनू से बिल्कुल भी प्यार नहीं हुआ होता है। बस वो उसे एक दोस्त के नाते उसकी हेल्प करता है, उसकी केयर करता है। आगे वो लोग साथ में डिनर करते हैं। उसके बाद लाडा और काबी फिर से बीच पर जाते हैं खेलने के लिए और वो लोग साथ में बहुत ही मस्ती करते हैं। लेकिन तेन जब भी लाडा की हेल्प करने के लिए जाता है या उसके करीब जाता है तो लाडा को किधर से मिर्गी का दौरा पड़ जाता है और उसे देखते ही वो मुंह सुकुड़ने लगती है। आगे काव्य की तबीयत अचानक खराब हो जाती है तो तेन अपनी बेटी को हॉस्पिटल ले जाने लगता है। तो काव्य रास्ते में ही रोने लगती है क्योंकि उसे सुइयों से बहुत डर लगता है। तो लाडा को कावी की ऐसी हालत नहीं देखी जाती तो वो रास्ते में गाड़ी रोककर कावी के लिए मेडिसिन लेती है और कहती है, हम तुम्हें हॉस्पिटल नहीं ले जाएंगे, लेकिन तुम्हें ये दवाई खानी होगी। और लाडा बड़े प्यार से कावी को दवाई खिलाती है। तो तेन ये सब देखकर तो पूरी तरह सरप्राइज हो जाता है कि लाडा को बच्चे संभालने का कितना अच्छा एक्सपीरियंस है, वो कावी को कितने अच्छे से संभाल रही है, जिस तरह वो नहीं कर सकता। आगे वो लोग कावी को होटल लेकर जाते हैं ताकि वो लोग उसका टेम्परेचर कम कर सके। तो लाडा कावी का बहुत ही अच्छे से ख्याल रखती है। इधर सिया को जब पता चलता है कि लाडा तेन के साथ है और उसे आने में लेट हो जाएगा, उसका गुस्सा तो सातवें आसमान पर पहुंच जाता है और वो अपनी हवस की प्यास बुझाने के लिए सोनू पर निशाना दागता है और उसके साथ बदतमीजी करने लगता है। तो सोनू चिल्लाने लगती है कि तभी वहाँ पर ताई आ जाता है और सिया को खींचकर एक मुक्का मारता है। तो सिया ताई के मुक्के को खाकर पूरी तरह बेहोश हो जाता है कि तभी उधर से सोई आती है और उन लोगों से पूछती है कि उन लोगों ने ये क्या किया। तो ताई जब उसे सिया की करतूतों के बारे में बताता है तो सोई ये सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है, पर वो सिया की ही साइड लेती है और कहती है ये नशे में है ना, इसलिए इससे ये गलती हो गई, वैसे ये बहुत ही अच्छा आदमी है। तो ताई कहता है मुझे लगता है कि आप लोगों को इसके खिलाफ रिपोर्ट लिखवानी चाहिए। तो सोई कहती है इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं सिया को बहुत ही अच्छे से जानती हूँ, ये इस टाइप का इंसान नहीं है, ये बहुत ही अच्छा इंसान है, तुम मेरी बात पर भरोसा करो। तो ताई सोई की बातों पर भरोसा कर लेता है और वहाँ से चला जाता है। आगे सोई सिया के पास जाती है और उसे उठाती है और कहती है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी के साथ बदतमीजी करने की। और सोई सिया पर भड़कने लगती है। तो सिया जैसे ही सोई को देखता है तो उसके अंदर फिर से हवस आ जाती है और सिया सोई के साथ जबरदस्ती सो जाता है। वह सोई जैसी औरत के साथ तो बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। उसने एक छोटी मासूम सी बच्ची की लाइफ बर्बाद करने की कोशिश की थी, तो इसकी सजा उसे मिलनी तो चाहिए ही थी, जो उसे सिया ने खुद दे दी।
तो सिया की इस अत्याचार से इतनी डर जाती है और उसे अपनी बेटी के लिए डर लगने लगता है कि कहीं सिया उसकी बेटी के साथ कुछ ना कर ले। तो सोई अपनी बेटी के साथ उस घर से जाने लगती है। तो सोनू कहती है, हमें लाडा को भी अपने साथ ले जाना होगा। तो सोई कहती है, मुझे पता है वो होटल में है, चलो हम लोग वहीं से लाडा को पिक कर लेंगे। और वो लोग उस घर से रफू चक्कर हो जाते हैं। दूसरी तरफ ताई जब होटल पहुंचता है तो वो तैन को पूरी बात बताता है कि सिया ने वहाँ पर क्या क्या हरकत की। तो तैन कहता है, मुझे पहले से ही उस घटिया इंसान पर शक था, मुझे पता ही था वो ऐसे ही हरकत करेगा। तो ताई कहता है, मेरा तो मन किया कि मैं उसे जेल में डालकर उसे खूब पीटूं, लेकिन उन लोगों ने मुझे रोक लिया, इस जिस वजह से मैं कुछ भी नहीं कर पाया। इधर लाडा भी उन दोनों की सारी बातें सुन लेती है। तो लाडा घर जाने की जिद करती है। तो तैन कहता है, तुम्हें पता है ना सिया तुम्हारे बारे में क्या सोचता है, क्या तुम अब भी घर जाना चाहती हो? तो लाडा कहती है, मैं वहाँ पर अपनी बहन और आंटी को अकेले नहीं छोड़ सकती, मुझे घर जाना है। और लाडा घर जाने लगती है। तो तैन कहता है, चलो मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ, मैं इतनी रात को तुम्हें अकेले जाने नहीं दे सकता। और तैन लाडा को घर छोड़ देता है और उसे घर पर छोड़कर वहाँ से वापस आ जाता है। आगे लाडा घर के अंदर जाती है तो घर के अंदर कोई भी नहीं रहता कि तभी वहाँ पर सिया आता है और उसके साथ बदतमीजी करने लगता है। इधर सोनू और सोई लाडा को लेने के लिए होटल जाते हैं तो वहाँ पर जाकर उन्हें पता चलता है कि लाडा तो घर चली गई है। तो तेन जैसे ये जानता है कि लाडा सिया के साथ अकेली है, उसका तो खून ही खौल उठता है और वो सीधा लाडा को लेने के लिए चला जाता है। आगे वो लोग घर पहुँचते हैं तो वो लोग देखते हैं कि लाडा सिया के हवस के भूत को उतार रही होती है और लाडा सिया को खूब मारती है कि तभी वहाँ पर तेन आ जाता है और लाडा से पूछता है, तुम ठीक हो ना? तो लाडा कहती है, मुझे क्या होगा, इसने मेरे साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की और इसने सोनू के साथ भी मिसबिहेव करने की कोशिश की थी, तो मैंने इसे मारा और वैसे भी मैं कोई छोटी बच्ची नहीं जो मैं खुद को प्रोटेक्ट नहीं कर सकती। तो वो लोग लाडा का ऐसा रूप देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं। आगे वो लोग होटल के लिए निकल जाते हैं तो लाडा उन लोगों को बताती है कि उसने सिया को किस तरह सबक सिखाया। तो वो लोग लाडा की बहादुरी को देखकर बहुत ही इम्प्रेस होते हैं। आगे वो लोग घर जाने की प्लानिंग करने लगते हैं तो ताई कहता है, तुम लोग यहाँ पर वेकेशन के लिए आए थे, इतनी जल्दी वापस क्यों जा रहे हो, क्यों ना तुम लोग हमारे साथ ही रुक जाओ। तो सोनू रुकने से मना कर देती है और वो घर जाने की जिद करने लगती है। पर सोई इस मौके का फायदा उठाती है क्योंकि वो चाहती है कि उन दो अमीर बंदों में से कोई भी उसका दामाद बन जाए और उसकी बेटी की लाइफ सेट हो जाए। तो सोई उन लोगों का एक्सेप्ट कर लेती है और उन लोगों के साथ रहने के लिए तैयार हो जाती है। आगे सब अपना वेकेशन एंजॉय करने लगते हैं। लाडा का भी एक दूसरे के साथ बहुत ही एंजॉय करते हैं और तेन उन दोनों को एक साथ इतना खुश देखकर बहुत ही खुश होता है। इधर सोई अपनी चालाकी से बाज नहीं आती और वो सोनू को ताई के साथ सेट करने की कोशिश करती है और सोई कोई ना कोई बहाना बनाकर सोनू को ताई के साथ चिपकाती रहती है और उन दोनों को एक दूसरे के करीब लाती रहती है। आगे वो दोनों भी साथ में बहुत ही इंजॉय करते हैं, धीरे धीरे एक दूसरे के करीब भी आते हैं, जिस चक्कर में उन दोनों के बीच एक क्यूट सा मोमेंट भी आता है जहाँ पर वो दोनों एक दूसरे के इतने करीब आ जाते हैं और लोगों को देखकर भी लगता है कि वो दोनों हस्बैंड वाइफ हैं, पर वो दोनों अपने आप को संभाल लेते हैं। इधर लाडा को वाटर राइड करने का बहुत ही शौक होता है पर उसे ये सब करना नहीं आता। तो तेन लाडा को कहता है, तुम्हें वाटर राइड करना है ना, तो भाई तुम्हें सिखा देंगे, भाई को ये सब बहुत ही अच्छे से आता है।
आगे तेन लाडा को केयरफुली वाटर राइड सिखाता है कि उसे क्या करना है और क्या नहीं। तो लाडा पहले तो अच्छा करती है, लेकिन बाद में वो अपना कंट्रोल खो देती है, जिस चक्कर में वो पानी में डूब जाती है। लेकिन सही टाइम पर तेन आ जाता है और लाडा को बचा लेता है। पर लाडा को होश नहीं आता तो सब परेशान हो जाते हैं, लेकिन तेन अपनी समझ बूझ से लाडा को सीपीआर देता है, जिससे लाडा को होश आ जाता है। आगे लाडा की तबीयत थोड़ी ठीक हो जाती है तो वो लोग उसे होटल लेकर जाते हैं। इधर लाडा जब उस किसके बारे में सोचती है तो वो स्माइल करने लगती है और लाडा को भी देखकर लगता है कि उसके दिल में भी तेन के लिए थोड़ी थोड़ी जगह बनने लगी है। ये आगे वो लोग साथ में डिनर करते हैं कि तभी तेन को होटल से कॉल आता है कि होटल में कुछ वीआईपी गेस्ट आने वाले हैं और हमारे होटल में शेफ की कमी है क्योंकि वो लोग छुट्टी पर हैं। तो तेन ये बात सुनकर पूरी तरह हैरान होता है और वो अपने कलीग्स को कहता है, तुम लोग परेशान मत हो, मैं इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालता हूँ। आगे तेन सोनू को कहता है, मुझे माफ कर दो, लेकिन तुम्हें कल से ही ऑफिस ज्वाइन करना होगा। हमारे होटल में बहुत सारे वीआईपी गेस्ट आ रहे हैं और मैं नहीं चाहता हमारे होटल में उन लोगों को जरा सा भी प्रॉब्लम हो, इसलिए तुम्हें कल से ही काम शुरू करना होगा। तो सोनू कहती है, कोई बात नहीं। तो लाडा कहती है, अगर हम इस तरह घर चले गए तो कावी को बहुत बुरा लगेगा। तो सोनू कहती है, तुम सही कह रही हो, क्यों ना तुम और माँ यहीं पर रुक जाओ, वैसे भी काम मेरा है और मुझे करना है, तो तुम लोग मेरी वजह से अपना वेकेशन बर्बाद क्यों करो। और सोनू घर जाने लगती है तो तेन कहता है, तुम अकेले कैसे जाओगी, ताई तुम्हें छोड़ देगा। और ताई सोनू को अपने साथ वहाँ से लेकर चला जाता है। तो सोई ये सब देखकर बहुत ही खुश होती है और वो सोचती है, मेरी बेटी सोनू ताई को पसंद करती है और ये दोनों एक दूसरे के साथ अच्छे भी लगते हैं और लाडा इन दोनों के बीच में प्रॉब्लम भी नहीं है, तो क्यों ना मैं लाडा को तेन के साथ फिक्स कर दूं ताकि मेरी दोनों बेटियां एक ही घर में जाए और राज करे और इससे तो सिर्फ मेरा ही फायदा होगा, मेरे दोनों हाथ में लड्डू होंगे। दूसरी तरफ गांडा को पता चलता है कि ताई का किसी लड़की के साथ अफेयर चल रहा है और वो किसी लड़की के साथ घूम रहा है। तो गांडा जैसे ये सब सुनती है वो तो पूरी तरह बौखला जाती है और वो ताई को कॉल कर, तुम मुझे छोड़कर किस लड़की के साथ गुलछर्रे उड़ा रहे हो, तुम मुझे धोखा देने के बारे में सोच रहे हो ना। और गांडा ताई पर खूब भड़कने लगती है। तो ताई कहती है, मैं तुमसे इस बारे में बाद में बात करूंगा और ताई कॉल कट कर देता है। आगे ताई गांडा की बातों को सोच सोच कर पूरी तरह परेशान हो जाता है। तो सोनू ये सब नोटिस करती है और वो ताई को कहती है, तुम टेंशन में लग रहे हो, क्या कोई बात है? तो ताई कहता है, कोई बात नहीं है और मैं टेंशन में नहीं हूँ। तो सोनू कहती है, मैं तुम्हारे चेहरे को देखकर बता सकती हूँ कि तुम टेंशन में हो, लेकिन मेरे पास एक आइडिया है जिससे तुम्हारा टेंशन छू में दूर हो जाएगा। और सोनू अपनी प्यारी प्यारी बातों से ताई का मूड इस तरह ठीक करती है कि वो खिलखिलाकर हंसने लगता है। आगे इधर ताई सोनू को होटल छोड़ता है और उसे छोड़कर वहाँ से जा ही रहा होता है कि तभी ताई की मुलाकात मौन से हो जाती है। तो मौन को जैसे पता चलता है कि तेन कावी के साथ छम छम में अकेला है तो मौन इस मौके का फायदा उठाती है, क्योंकि मौन को लगता है कि अब तो वहाँ पर कोई भी नहीं है जो उसके बीच का रोड़ा बन सके, इसलिए अब वो आसानी से तेन को अपना बना सकती है। और मौन यही सब सोच सोच कर छमछम जाने की प्लानिंग करती है। अगले दिन सोई एक मौका भी नहीं छोड़ती तेन और लाडा को करीब लाने का, और वो दोनों कावी की वजह से हमेशा एक दूसरे से मिलते रहते हैं और एक दूसरे करीब आते रहते हैं। पर सोई को ये सब अच्छा नहीं लगता, क्योंकि उसे लगता है कि अगर कावी की वजह से ही ये दोनों करीब आते रहे तो इन दोनों का रिश्ता आगे नहीं बढ़ेगा।
तो सोई कावी को अपने पास बुलाती है और उसे अपने साथ खिलाती है, उसके साथ टाइम स्पेंड करती है ताकि तेन और लाडा को एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करने का मौका मिल सके और वो दोनों धीरे धीरे एक दूसरे के करीब जा सके।
है। अकेले
और ये दोनों भी धीरे धीरे एक दूसरे के करीब आ ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर मौन आ जाती है।
और तेन
वो लाडा के साथ देख लेती है तो मौन तेन से पूछती है कि ये कौन है, तो तेन बताता है कावी की टीचर।
ये लाइक
तो लाडा कहती है मैं कावी को देख कर आती हूँ और लाडा वहाँ से चली जाती है। आगे तेन भी वहाँ से जा रहा होता है तो मौन तेन को रोक लेती है और कहती है मैंने अभी तक खाना भी नहीं खाया है, क्या तुम मुझे कंपनी नहीं दोगे? तो तेन कहता है मैंने खाना खा लिया है। तो मौन कहती है मैं अकेले खाना कैसे खाऊं, प्लीज़ मुझे कंपनी दो। तो तेन उसे कंपनी देने के लिए रुक जाता है। आगे वो दोनों साथ में बैठकर डिनर करते हैं तो मौन तेन पर डोरे डालने की कोशिश करती है पर तेन का जरा सा भी ध्यान मौन पर नहीं होता, उसका सारा ध्यान लाडा और कावी पर होता है। तो मौन को ये सब देखकर बहुत ही गुस्सा आता है। आगे मौन कावी से मिलने के लिए जाती है तो कावी मौन को देखकर बहुत ही खुश होती है। तो सोई जब मौन को तेन के इतने करीब देखती है और वो देखती है कि मौन एक मौका भी नहीं छोड़ रही तेन पर डोरे डालने का, तो वो समझ जाती है कि ये चालाक लोमड़ी तेन को पटाने के लिए उसके पीछे पड़ी हुई है और ये चालाक लोमड़ी कभी भी तेन और लाडा को एक होने नहीं देगी। तो सोई मौन को उसकी असली जगह दिखाने के लिए तेन से पूछती है कि ये कौन है, तो तेन बताता है कि ये मेरी दोस्त है। तो सोई ये बात सुनकर बहुत ही खुश होती है कि तेन इसे सिर्फ अपना दोस्त मानता है, इससे प्यार नहीं करता। तो सोई अपने बातों के जरिए से मौन को ये रियलाइज करवाने की कोशिश करती है कि वो सिर्फ तेन की दोस्त है, उसकी वाइफ नहीं, जो तुम उस पर इतना हक जता रही हो। तो मौन समझ जाती है कि लाडा उसके लिए बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि उसकी सौतेली मॉम बड़ी प्रॉब्लम है। अगर उसने सोई का कोई इलाज नहीं किया तो आगे चलकर तेन और उसके बीच में वो प्रॉब्लम बनकर खड़ी हो सकती है। दूसरी तरफ सोनू और ताई की नजदीकियां भी धीरे धीरे बढ़ने लगती है। तो ताई को सोनू की हर बात अच्छी लगने लगती है क्योंकि सोनू को वो सब पसंद होता है जो ताई को पसंद होता है। तो ताई सोनू को गांडा से कंपेयर करने लगता है क्योंकि गांडा को वो सब पसंद नहीं होता जो ताई को पसंद होता है। वो हमेशा ताई को वो काम करने से रोकती है जो ताई को बहुत पसंद होता है पर गांडा को पसंद नहीं होता। लेकिन सोनू के मामले में ये सब उल्टा होता है, ताई को जो पसंद होता है सोनू सोनू को भी वही पसंद होता है। तो ताई ये सब देखकर सोनू से बहुत ही इम्प्रेस होता है।
दूसरी तरफ मौन बीमारी का बहाना बनाकर तेन को सेड्यूस करने की कोशिश करती है, पर तेन उसके जाल में नहीं फंसता, उल्टा उसे इग्नोर करके वहां से चला जाता है। तो मौन को बहुत ही गुस्सा आता है कि उसने इतनी कोशिश की पर तेन ने उसे पलट कर भी नहीं देखा। इधर लाडा तेन को मौन के रूम से अजीब हालत में निकलते हुए देख लेती है तो लाडा को गलत फहमी हो जाती है कि उन दोनों के बीच कुछ चल रहा है। तो तेन को ये सब देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता कि लाडा उसे गलत समझे। तो तेन कावी से मिलने के बहाने से और कावी के जरिए से लाडा को एक्सप्लेन करने की कोशिश करता है कि उसके और मौन के बीच ऐसा वैसा कुछ भी नहीं चल रहा, बल्कि मौन की तबीयत खराब थी तो वो उसे देखने गया था और तेन ये कहकर वहाँ से चला जाता है। तो लाडा को ये सब सुनकर थोड़ा अच्छा लगता है कि उन दोनों के बीच कुछ भी नहीं चल रहा।
अगली सुबह लाडा जॉगिंग के लिए जा रही होती है तो वहाँ पर उसकी मुलाकात तेन से हो जाती है। तो वो दोनों बातों ही बातों में एक दूसरे से कंपटीशन लगा लेते हैं कि कौन ज्यादा तेज दौड़ सकता है और वो दोनों दौड़ने लगते हैं। तो तेन लाडा से आगे निकल जाता है और लाडा पीछे रह जाती है कि तभी वहाँ पर कुछ गुंडे लाडा को देखकर कमेंट पास करने लगते हैं और उसे गंदी नजरों से देखते हैं। तो तेन को ये सब देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और वो उन गुंडों से लड़ाई करता है और उन्हें मार मार कर उनका कचुम्मर बना देता है। तो लाडा ये सब देखकर पूरी तरह परेशान हो जाती है और वो तेन को कहती है आप ठीक तो है ना? तो तेन कहता है तुम्हें मेरी फिक्र हो रही है। तो लाडा कहती है तुम्हारी जगह अगर कोई और भी होता जिसने मेरी हेल्प की होती तो मैं उससे भी यही बात पूछती। और लाडा बातों को घुमा देती है। तो तेन समझ जाता है कि लाडा को उसकी फिक्र है पर वो जताती नहीं। आगे वो दोनों बात करते करते जा रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर मौन आ जाती है और उन दोनों को एक साथ देखकर उसका खूनी खौल उठता है। पर सोई उन दोनों को एक साथ देखकर बहुत ही खुश होती है क्योंकि उसका प्लान ही यही होता है लाडा और तेन को एक दूसरे से मिलाना। भले ही वो कोई प्लानिंग नहीं कर रही होती है पर भगवान खुद ही उसकी इस इच्छा को पूरा कर रहे होते हैं और उन दोनों को एक दूसरे से मिलाने का कोई ना कोई मौका ढूंढ ही लेते हैं। तो सोई ये सब देखकर बहुत ही खुश होती है और वो मौन को टोंट भी मारती है, चाहे वो कितनी भी कोशिश कर ले वो उन दोनों को अलग नहीं कर सकती। तो मौन को ये सब सुनकर तो बहुत ही गुस्सा आता है पर वो अपने गुस्से पर कंट्रोल कर लेती है। आगे मौन तेन के साथ टाइम स्पेंड करने का एक और प्लान बनाती है और वो तेन को कहती है क्या हम मंदिर जा सकते हैं, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि कावी अपनी मॉम की आत्मा की शांति के लिए पूजा पाठ करे, इससे कावी को भी अच्छा लगेगा और मुझे भी। तो तेन कहता है ये अच्छा आइडिया है, चलो साथ चलते हैं। तो सोई भी मौन के इस प्लान पर पानी फेर देती है और वो लाडा को कहती है हमें भी मंदिर जाना चाहिए क्योंकि हमें भी लाडा के पापा की आत्मा शांति के लिए पूजा पाठ करना है। तो तेन कहता है ये तो अच्छा आइडिया है, चलो सब साथ में चलते हैं। और बेचारी मौन के इस प्लान पर भी पानी फिर जाता है। आगे सब साथ में मंदिर जाते हैं तो मौन एक मौका भी नहीं छोड़ती तेन के करीब जाने का और उसे चिपक चिपक कर रहती है। और मौन जानबूझकर सोई को जलाने के लिए सबके सामने ऐसी एक्टिंग करती है कि वो लोग एक फैमिली है। तो सोई को उन तीनों को एक साथ देखकर बहुत ही गुस्सा आता है क्योंकि सोई चाहती है जहाँ पर मौन खड़ी है वहाँ पर लाडा खड़ी हो और तेन की पूरी फैमिली लाडा के साथ कंप्लीट हो, ना कि मौन के साथ। आगे मौन बहुत कोशिश करती है लाडा को तेन से दूर रखने की, लेकिन भगवान के आगे मौन की भी एक नहीं चलती और लाडा और तेन फिर से एक दूसरे से मिल जाते हैं और वो दोनों साथ में मिलकर भगवान का आशीर्वाद लेते हैं। तो सोई ये सब देखकर बहुत ही खुश होती है और वो फिर से मौन को टोंट मारती है और कहती है चाहे तुम कितनी भी कोशिश कर लो उन्हें अलग नहीं कर पाओगी क्योंकि भगवान भी यही चाहते हैं कि ये दोनों साथ रहें। तो मौन जब भी सोई की चुभी चुभी बातें सुनती है उसका मन करता है कि वो सोई को जान से मार दे, लेकिन वो तेन के सामने अपना चुड़ैल वाला चेहरा तो नहीं ला सकती, वरना तेन तो उसे पसंद भी नहीं करेगा। आगे मौन फिर से तेन को लाडा से दूर करने की कोशिश करती है, लेकिन तभी कावी को नींद आ जाती है और वो पापा को कहती है पापा मुझे होटल जाना है। तो तेन अपना सारा प्लान कैंसिल करके कावी को होटल लेकर चला जाता है। आगे मौन कावी को रूम में अकेला छोड़कर तेन के पीछे जाती है ताकि वो उस पर डोरे डाल सके, लेकिन कावी उसे जाने ही नहीं देती और कहती है, आंटी पहले मुझे आप स्टोरी सुनाइए, तभी मुझे नींद आएगी। तो बेचारी मोन को मजबूरन कावी को स्टोरी सुनानी पड़ती है और तेन वहाँ से चला जाता है।
इधर लाडा का बोटिंग करने का बहुत मन होता है, पर वहाँ पर कोई भी बोट अवेलेबल नहीं होती कि तभी वहाँ पर तैन आता है और लाडा को कहता है, ये बोट मेरी है, तुम चाहो तो इस पे घूम सकती हो। तो लाडा ये बात सुनकर खुश हो जाती है। आगे तैन लाडा को बोट पर लेकर जाता है। आगे वो दोनों साथ में मिलकर बोट की सवारी करते हैं। तो तेन कहता है, क्या तुम्हें बोटिंग करना सीखना है? तो लाडा कहती है हाँ। आगे तेन लाडा को बोटिंग करना सिखाता है। तो लाडा बोटिंग करके बहुत ही खुश होती है और तेन लाडा को इतना खुश देखकर बहुत ही खुश होता है। आगे लाडा की नजर एक आइलैंड पर पड़ती है और कहती है, क्या हम उस आइलैंड पर जा सकते हैं? तो तेन कहता है, अगर तुम्हें जाने का मन है तो क्यों नहीं। आगे लाडा उस आइलैंड पर जाती है और वहाँ जाकर ढेर सारे फोटोज क्लिक करवाती है और ढेर सारे पिक्चर्स क्लिक करवाती है। उसके बाद जब उन लोगों के जाने की बारी आती है कि तभी वहाँ पर बहुत जोर का तूफान आ जाता है, जिस चक्कर में उन लोगों की जान जाने वाली होती है। पर टेन सही टाइम पर आकर लाडा की जान बचा लेता है और उसकी केयर करता है। तो लाडा को ये सब देखकर बहुत ही अच्छा लगता है। दूसरी तरफ जब मौन को पता चलता है कि तेन और लाडा एक साथ हैं और वो भी आइलैंड में एक साथ फंस गए हैं, वो तो बेचारी जल के भुन जाती है और अपना सारा गुस्सा मैनेजर पर निकालती है कि वो लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, दो लोग वहाँ पर फंसे हुए हैं, जाकर उन्हें बाहर निकालिए। तो मैनेजर कहता है, अभी तूफान थमा नहीं है, जैसे ही तूफान थमेगा वैसे ही हमारे बंदे उन्हें ढूंढने के लिए चले जाएंगे। इधर सोई ये सब देखकर बहुत ही खुश हो रही होती है और भगवान का शुक्रिया अदा कर रही होती है। लोगों की लाख कोशिशों के बाद भी वो दोनों एक साथ हैं और सोई एक मौका भी नहीं छोड़ती मोन को टोंट मारने का। और मोन सोई की बातों को सुन सुनकर ही पगला रही होती है कि वो दोनों आइलैंड में अकेले एक साथ क्या कर रहे होंगे। इस हादसे के बारे में पता चलता है तो वो ताई को कॉल करके बुलाती है और उससे इस मामले की जानकारी लेती है। तो ताई कहता है, तुम टेंशन मत लो, जैसे ही वहाँ का तूफान थमेगा तो वो लोग उन लोगों को लेने के लिए चले जाएंगे और वैसे भी भाई लाडा के साथ है ना, भाई लाडा को कुछ भी होने नहीं देंगे, तुम टेंशन मत लो। दूसरी तरफ बारिश खत्म हो जाती है तो तेन वहाँ पर आग जलाता है ताकि लाडा को ठंड ना लगे और तेन लाडा को अपना गर्म किया हुआ शर्ट भी देता है ताकि वो अच्छे से अपने आप को कवर कर सके। आगे होटल की बोट भी आ जाती है और उन दोनों को सेफली होटल वापस लेकर जाती है। तो मोन जैसे ही उन दोनों को ऐसी हालत में देखती है उसका खून ही खौल उठता है, पर सोई उन दोनों को ऐसी हालत में देखकर तो फूले नहीं समाती और वो फिर से मोन को टोंट मारती है। आगे सोई लाडा से पूछती है, तुम दोनों के बीच आइलैंड पर क्या हुआ? तो लाडा कहती है, आंटी आप क्या पूछ रही हैं, हम दोनों के बीच क्या होगा, हम दोनों के बीच कुछ भी नहीं हुआ। तो सोई कहती है, तुम बहुत ही बेवकूफ़ हो, तुम्हें इस मौके का फायदा उठाना चाहिए था ना। तो लाडा कहती है, आंटी आपके कहने का क्या मतलब है? तो सोई कहती है, कुछ भी नहीं। और सोई की बात लाडा के सर के ऊपर से चली जाती है और लाडा को समझ में नहीं आता कि सोई क्या बात कर रही है। आगे सब साथ में डिनर करते हैं तो मोन फिर से तेन के साथ टाइम स्पेंड करने का प्लान बनाती है, पर तेन उसके प्लान पर पानी फेर देता है क्योंकि उसकी तबीयत ठीक नहीं होती, इसलिए वो जल्दी सोने के लिए चला जाता है। इधर कावी भी नोटिस कर रही होती है कि उसके पापा की तबीयत ठीक नहीं है और कावी को अपने पापा के लिए बहुत ही टेंशन हो रही होती है। तो वो लाडा को कहती है, मेरे पापा की तबीयत ठीक नहीं है, मुझे उन्हें एक बार देखना है।
और कावी लाडा के साथ अपने पापा के रूम में जाती है उनसे मिलने के लिए। तो वहाँ पर उन लोगों को पता चलता है कि तेन की तबीयत सच में ठीक नहीं है, उसे बहुत फीवर है। तो कावी को अपने पापा के लिए बहुत बुरा लगता है तो वो लाडा से हेल्प मांगती है और कहती है, जिस तरह आपने मेरा बुखार छू कर दिया था ना, उसी तरह मेरे पापा का भी कर दो। तो लाडा कावी के कहने पर तेन की देखभाल करती है, जिस चक्कर में वो दोनों एक दूसरे के काफी करीब आ जाते हैं और तेन को देखकर लग रहा होता है कि उसे धीरे धीरे लाडा से प्यार भी होने लगा है। अगली सुबह मौन फिर से तेन के करीब जाने का एक और नया प्लान बनाती है, उसके साथ जॉगिंग करने का, और वो अच्छे से रेडी होकर तेन के साथ जॉगिंग करने के लिए जाती है। लेकिन तभी वहाँ पता चलता है कि तेन आज तो जॉगिंग करने जाएगा ही नहीं क्योंकि उसकी तबीयत ठीक नहीं है।
उसे पता तो मोहन का ये सब सुन
और मोन सुनकर तो पूरी तरह खूनी खौल उठता है, पर सोई को ये सब सुनकर बहुत ही मजा आता है। आगे उन लोगों की वैकेशन ख़त्म हो जाती है तो सोई प्लान बनाती है कि तेन उन लोगों को घर छोड़े, पर मोन उसके इस प्लान पर पानी फेर देती है और तेन को अपने साथ लेकर चली जाती है और सोई को अकेले ही घर जाना पड़ता है। आगे सोई और लाडा घर पहुंचते हैं और वो लोग आराम कर ही रहे होते हैं कि तभी वहां पर सिया और सिया के बंदे आ जाते हैं उन लोगों के घर पर कब्जा करने के लिए। तो सोई सिया से पूछने लगती है, तुम ये क्या कर रहे हो? तुमने मुझसे कहा था ना कि तुम इस घर को नहीं छीनोगे, फिर ये सब क्या है? तो सिया कहता है, तुमने भी मुझसे प्रॉमिस किया सामने ये बात खोलने ही वाला होता है कि सोई ने पैसों के बदले उसका सौदा किया है।
और सिया लाडा के साथ।
उससे पहले ही सोई लाडा को रूम में भेज देती है और उसे ऑर्डर देती है कि जब तक वो ना बुलाए तब तक वो रूम से बाहर ना निकले। तो लाडा सोई के कहने पर रूम के अंदर चली जाती है, लेकिन वो अपनी बहन को कॉल भी कर देती है।
इधर
इधर सोई सिया को कहती है, तुम्हें लाडा का शरीर नहीं मिला, लेकिन तुमने मेरे साथ वो सब किया ना, तो अब ये हिसाब बराबर। तो सिया कहता है, तुम जैसी बूढ़ी के साथ मुझे सोकर क्या मजा आएगा, और वैसे भी तुम्हारी कीमत पाँच मिलियन नहीं पाँच हजार है, इसलिए चुपचाप मेरे पैसे मुझे वापस करो। तो सोई कहती है, कम से कम मुझे थोड़ा सा टाइम तो दो। तो सिया कहता है, मैं तुम्हें तीन दिन का टाइम देता हूँ, अगर तुमने मुझे तीन दिन के अंदर पाँच मिलियन नहीं दिए तो मैं तुम्हारे पूरे परिवार को इस घर से धक्के मारकर बाहर निकाल दूंगा। और सिया सोई को धमकी देकर वहां से चला जाता है कि तभी वहां पर सोनू आ जाती है और अपनी मॉम से पूछती है, मॉम आखिरकार ये सब क्या चल रहा है? आगे सोई अपनी बेटी को पूरी सच्चाई बता देती है। तो सोनू कहती है, मॉम आप इतनी गिरी हुई हरकत कैसे कर सकती हैं, आप क्या भूल गई कि आपकी भी एक बेटी है, तो फिर आपने लाडा के साथ ऐसा क्यों किया, मुझे तो आपको माँ कहते हुए भी शर्म आती है। तो सोई कहती है, हाँ मुझसे गलती हो गई, मैंने ये सब कुछ जानबूझकर नहीं किया है सोनू, सिया मुझे बार बार धमकी दे रहा था और मेरे पास इतने पैसे भी नहीं थे कि मैं जाकर सिया के मुंह पर मार पाती, इसलिए मुझे उसकी ये शर्त माननी पड़ी, प्लीज मुझे माफ कर दो, लेकिन तुम टेंशन मत लो, मेरे पास एक आइडिया है सिया के पैसों को चुकाने का। तो सोनू कहती है, अब आप कौन सी बेवकूफ़ी करने वाली हैं मॉम? तो सोई कहती है, तेन ने मुझसे प्रॉमिस किया था कि वो मेरे सारे कर्जों को चुका देगा, इसलिए तो मैं लाडा को तेन के साथ फिक्स करने की कोशिश कर रही हूँ ताकि उन दोनों का परिवार पूरा हो जाए। तो सोनू ये सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और कहती है, पहले आप लाडा को सिया के पास बेच रही थी अब आप लाडा को तेन के पास बेच रही हैं, आप में थोड़ी सी भी शर्म है या नहीं मॉम?
और
तो सोई कहती है, बकवास करना बंद करो, मैं लाडा को बेच नहीं रही बल्कि उसका भविष्य सुधार रही हूँ। तुम्हें भी पता है कि तेन बहुत ही अच्छा आदमी है, अगर लाडा की शादी तेन से हो गई तो लाडा जिंदगी भर खुश रहेगी। और तुम्हें पता है ना कि काबी भी लाडा को बहुत पसंद करती है। अगर ये तीनों एक साथ हो जाएंगे तो इन तीनों की फैमिली कंप्लीट नहीं हो जाएगी, क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता? तो सोनू ये सारी बातें सुन लेती है और वो कुछ भी नहीं कहती, क्योंकि उसे समझ में ही नहीं आ रहा होता कि वो करे तो करे क्या। आगे लाडा सोनू से पूछती है, आंटी ने क्या कहा, हम लोग इस प्रॉब्लम से कैसे बाहर निकलेंगे? तो सोनू कहती है, लाडा तुम परेशान मत लो, हम किसी ना किसी तरह इस प्रॉब्लम से बाहर निकल जाएंगे।
आगे ताई जब भी मायूस होता है तो वो सीधा सोनू के पास जाता है ताकि सोनू उसे चेयर अप कर सके।
तो सोनू कहती है, क्या तुम्हारा पैचअप हो गया, क्या तुमने उसे मना लिया? तो ताई कहता है, मैंने बहुत कोशिश की पर गांडा मेरी बात ही नहीं सुन रही। तो सोनू कहती है, तुम उससे सच्चा प्यार करते हो ना, तो कोशिश करते रहो, वो एक ना एक दिन जरूर मान जाएगी। तो ताई सोनू की बातें सुनकर खुश हो जाता है, पर सोनू सैड रहती है क्योंकि वो अपने ही प्यार को अपने ही हाथों से किसी और को सौंप रही होती है। और ताई इतना बड़ा डफर रहता है कि वो सोनू जैसी अच्छी और प्यारी लड़की को छोड़कर उस चुड़ैल गांडा के पीछे पड़ा हुआ होता है जो किसी और लड़के के साथ गुलछर्रे उड़ा रही होती है। दूसरी तरफ सोई तेन के पास जाती है और उसे बताती है कि सिया ने उन लोगों का जीना हराम कर दिया है, अगर हमने सिया को पाँच मिलियन वापस नहीं किए तो सिया हमारा जीना हराम कर देगा और वो लाडा के साथ भी कुछ भी कर सकता है। तो तेन कहता है, ठीक है मैं पैसे देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है, मैं सिया के सारे पैसे वापस कर दूंगा, लेकिन इसके बदले आपको लाडा की गार्जियनशिप मुझे सौंपनी होगी और जब तक लाडा अपने पैरों पर खड़ी नहीं हो जाती तब तक लाडा की गार्जियनशिप मेरे पास रहेगी। तो सोई कहती है, आप ऐसा क्यों चाहते हैं? तो तेन कहता है, लाडा के पापा की मौत मेरी वजह से हुई है और मैंने लाडा के पापा को प्रॉमिस भी किया था कि मैं लाडा का ख्याल रखूंगा, इसलिए अब से लाडा की जिम्मेदारी मेरी होगी। तो सोई कहती है, गार्जियनशिप लेने के बजाय आप लाडा से शादी क्यों नहीं कर लेते, इससे आप लाडा का ज़्यादा ख्याल रख पाएंगे और लाडा आपकी जिम्मेदारी हो जाएगी। तो तेन कहता है, मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैं लाडा की लाइफ बर्बाद नहीं कर सकता और वैसे भी लाडा इस शादी के खिलाफ होगी और मैं लाडा के मर्जी के खिलाफ कोई काम नहीं करूँगा, इसलिए मैंने आपसे जो कहा है बस मेरे लिए उतना ही कर दीजिए। तो सोई को ये सब सुनकर बहुत ही गुस्सा आता है क्योंकि उसने पूरी प्लानिंग की थी लाडा की शादी तेन से करवाने की ताकि वो तेन की प्रॉपर्टी पर ऐश कर सके, पर यहाँ पर तेन तो लाडा से शादी ही नहीं करना चाहता, बस वो उसका गार्जियनशिप लेना चाहता है। और सोई इसी बात को सोच सोच कर परेशान रहती है, पर वो हार नहीं मानती और वो एक और तिगरम लगाती है लाडा और तेन को एक साथ लाने के लिए। आगे तेन अपने भाई ताई को एग्रीमेंट वाली पूरी बात बता देता है। तो ताई कहता है, भाई आप लाडा से शादी क्यों नहीं कर लेते उसकी गार्जियनशिप लेने के बजाय? तो तेन कहता है, मैं ऐसा नहीं कर सकता, वो अभी बच्ची है और वैसे भी जब भी वो मुझे देती है वो हमेशा गुस्सा करने लगती है और मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से उसे कोई भी प्रॉब्लम हो। और जब तक सोई के पास लाडा की गार्जियनशिप रहेगी तो सोई अपने जुए की वजह से लाडा के साथ कुछ भी कर सकती है। तुम्हें भी पता है, सोई जो सबके सामने ये जप रही है कि लाडा के पापा ने इतना बड़ा कर्जा लिया है सिया से, बल्कि सोई ने इतना बड़ा कर्जा लिया है और वो अपने कारनामे को छुपाने के लिए लाडा के पापा का सहारा ले रही है। और मैं नहीं चाहता कि सोई आगे चलकर लाडा को परेशान करे, इसलिए मैं उसकी गार्जियनशिप लेना चाहता हूँ।
तो ताई कहता है, भाई आपकी फिक्र को देखकर लगता है कि आप लाडा से प्यार करने लगे हो। तो तैन कहता है, तुम पागल हो गए हो, मैं लाडा से प्यार क्यों करूंगा, हम दोनों के बीच ऐसा वैसा कुछ भी नहीं है। तो ताई कहता है, भाई प्यार की शुरुआत तो तकरार से ही होती है जो आप दोनों के बीच हो गई है। तो तैन कहता है, तुम्हारा दिमाग सच में घास चढ़ने गया है ताई।
अगले दिन सोई तेन के साथ एग्रीमेंट करने के लिए चली जाती है। तो सोनू को अपनी मॉम का बिहेवियर थोड़ा अजीब लगता है, तो वो ताई से पूछती है कि आखिरकार उस एग्रीमेंट में ऐसा क्या लिखा हुआ है जिस वजह से उसकी मॉम इतनी परेशान है। तो ताई उसे पूरी बात बता देता है। तो सोनू ये बात सुनकर राहत महसूस करती है कि तेन ने उसकी मॉम के बहकावे में आकर कोई ऐसा वैसा फैसला नहीं लिया जो लाडा के मर्जी के खिलाफ हो। आगे वो लोग एग्रीमेंट साइन करने के लिए जाते हैं तो सोई यहाँ पर अपनी ही कलाकारी लगाने लगती है और उन दोनों को अपनी बातों से इस तरह मैनिपुलेट करती है कि वो दोनों भी उसकी बातों में आ जाते हैं। तो सोई तेन के दिमाग में ये भरती है कि अगर हमने सिया को उसके पैसे वापस कर भी दिए तो भी सिया लाडा का पीछा नहीं छोड़ेगा, क्योंकि सिया की गंदी नज़र है लाडा पर। इसलिए हमें लाडा को सिक्योर करने के लिए उसके लिए कुछ ऐसा करना होगा जिससे सिया उसका कभी भी बाल बाका ना कर सके और ना ही उस पर गंदी नज़र डाल सके। तो ताई कहता है, बात में दम है भाई, हमें कुछ ऐसा करना होगा जिससे हम लाडा को सेफ रख सके। और मेरे दिमाग में एक ही आइडिया है, हमें लाडा की शादी कर देनी चाहिए एक अच्छे इंसान के साथ। तो सोई कहती है, मैं भी तो यही कह रही हूँ ना, तुम अपने भाई को समझाओ ना, अगर वो लाडा की गार्जियनशिप चाहते ही हैं तो वो लाडा से शादी कर ले, इससे हम दोनों का ही फायदा होगा, लाडा भी सुरक्षित हो जाएगी और हमारे सर से सिया का तलवार भी हट जाएगा। और सोई तेन को इस तरह मैनिपुलेट करती है कि बेचारा तेन भी कुछ सोच समझ नहीं पाता और वो कहता है, अगर मैं लाडा से शादी के लिए तैयार भी हो जाऊं पर लाडा कभी भी इस रिश्ते के लिए तैयार नहीं होगी। तो सोई कहती है, आप इसकी टेंशन क्यों लेते हैं, मैं लाडा को इसके लिए मना लूंगी। आगे सोई खुशी खुशी घर जाती है और वो लाडा को बताती है कि उसने उसकी शादी तेन के साथ फिक्स कर दी है। तो लाडा जैसे ये सुनती है उसका दिमाग तो पूरी तरह बौखला जाता है और वो इस रिश्ते से मना कर देती है कि तभी वहाँ पर सोनू आ जाती है। और जब सोनू को इस बारे में पता चलता है तो वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और अपनी मॉम से पूछती है, आपने ऐसा क्यों किया मॉम? वो लोग तो सिर्फ लाडा की गार्जियनशिप लेना चाहते थे ना, तो फिर ये शादी की बात कैसे उठ गई? कहीं आपने तो कोई तिकड़मबाजी नहीं लगाई ना मॉम? तो सोई कहती है, तुम हमेशा अपनी मॉम पर डाउट ही क्यों करती रहती हो? मैं कोई डायन नहीं हूँ जो लाडा का बुरा चाहूंगी, मैं भी उसका भला चाहती हूँ और मैंने उसके भले के लिए ही उसकी शादी तेन से फिक्स की है। तुम्हें भी पता है कि तेन बहुत ही अच्छा लड़का है, घर में बहुत ही खुश भी रहेगी।
और लाडा उस
काबी भी लाडा को पसंद करती है और लाडा भी काबी को पसंद करती है। इन तीनों को एक फैमिली मिल जाएगी। और तुम्हें सिया के नेचर के बारे में पता ही है, वो इतनी आसानी से लाडा का पीछा कभी भी नहीं छोड़ेगा और वो लाडा को पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। इसलिए मुझे लाडा की सेफ्टी के लिए जो सही लगा मैंने वही किया। तुम ही बताओ हमारे पास क्या कोई और ऑप्शन है? अगर हमने लाडा की शादी तेन से नहीं की तो वो हवस का पुजारी सिया कभी भी लाडा को नहीं छोड़ेगा और वो उसे पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। तो बेचारी सोनू के पास भी कोई जवाब नहीं होता, क्योंकि उसे लगता है कि उसकी मॉम जो कह रही है वो एक तरह से ठीक ही है। आगे सोई अपना बेचारा सा रूप लेकर लाडा के पास जाती है और उसे मनाने की कोशिश करती है, पर लाडा उसकी किसी बातों में नहीं आती। तो सोई एक और तिकड़मबाजी लगाती है और लाडा को कहती है, मुझे पता है तुम तेन से बहुत ही नफरत करती हो, तो क्यों ना तुम तेन से उसके किए का बदला लो, और ये तुम्हारे लिए तो बहुत ही अच्छा मौका है उसी के घर में जाकर उसे परेशान करना। जैसे ही तुम्हारी शादी तेन से हो जाएगी तो तुम तेन की प्रॉपर्टी पर अपना हक जमाने लगना, उसके पैसों को पानी की तरह बहाने लगना। इससे तेन को बहुत ही गुस्सा आएगा और इसी तरह तुम तेन से अपना बदला भी ले पाओगी। और सोई लाडा के दिमाग में तेन के खिलाफ ऐसी ऐसी बातें भरती है कि लाडा भी शादी के लिए तैयार हो जाती है और वो सोई को कहती है, जैसे ही मैं वहाँ से ढेर सारे पैसे जमा कर लूँगी तो मैं वहाँ से भाग जाऊँगी। तो सोई कहती है, हाँ बिल्कुल मेरी जान, तू ऐसा ही करना, लेकिन उससे पहले तो तुझे उस घर में जाना होगा, वहाँ जाकर अपना कब्जा जमाना होगा, तब ना तू वहाँ से ढेर सारे पैसे लेकर भाग पाएगी। तो लाडा तेन से बदला लेने के लिए इस शादी में हामी भर देती है और सोई ये सब देखकर बहुत ही खुश होती है, क्योंकि उसकी सारी कलाकारी सही जगह पर और सही तरीके से काम कर रही होती है। और सोई तेन को भी ये खुशखबरी दे देती है कि लाडा शादी के लिए तैयार हो गई है। तो तेन ये न्यूज सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है कि लाडा इतनी आसानी से कैसे मान गई। इधर सोई को जब इस बारे में पता चलता है तो वो अपनी मॉम से पूछती है कि आखिरकार लाडा इतनी आसानी से कैसे मान गई। तो सोई को मजबूरन सोनू को बताना पड़ता है कि उसने लाडा के दिमाग में तेन के खिलाफ ऐसी ऐसी बातें भरी है जिस वजह से लाडा शादी के लिए मान गई है। तो सोनू ये बात सुनकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है। तो सोई कहती है, अगर तुमने लाडा को इस बारे में कुछ भी बताया तो तुम मेरा मरा हुआ मुंह देखोगी। तो सोनू अपनी माँ की कसम की वजह से लाडा को कुछ भी नहीं बता पाती, पर वो तेन को पूरी बात बता देती है क्योंकि उसकी मॉम ने लाडा को बताने से मना किया होता है पर तेन को नहीं। तो तेन कहता है, तुम टेंशन मत लो, मैं लाडा का बहुत ही अच्छे से ख्याल रखूंगा।